अंक क्या होता है, संख्या क्या होती है, और हाँ, अंक और संख्या के बाद हम पढ़ेंगे संख्या के प्रकार, यानी पूरा जो आपका नंबर सिस्टम है उसकी शुरुआत करेंगे, क्योंकि जो अभी हम पढ़ा रहे थे उसमें विभाज्यता नियम इंपॉर्टेंट था। जैसे अगर आप फैक्टर पढ़ोगे, एलसीएम एचसीएफ पढ़ोगे, सिंप्लीफिकेशन पढ़ोगे, तो आपको विभाज्यता नियम आना चाहिए। विभाज्यता नियम आपको तब आएगा जब आपको परिमेय अपरिमेय संख्या, भाज्य अभाज्य संख्या, पूर्णांक संख्या, सम विषम आएगा तब आएगा। तो ये सब एक दूसरे से चैन बाई चैन जुड़े हैं। हम्म, आइए चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी। परिभाषा हम बोलेंगे, जिनको जरूरत लगेगी वो नोट कर लेंगे, ठीक है। अपने मुंह से एक बार बता दूं, ये क्लास सिर्फ लाइव देख पाएंगे, लाइव एंड होने के बाद इसकी रिकॉर्डिंग यूट्यूब पे नहीं मिलेगी, आज से ही शुरू है, तीन क्लास हो गई यूट्यूब पे, तो इसलिए अपना टाइम निकालें। अगर आपको गरज है सीखने की, फ्री सिखाएंगे, सारा काम छोड़ के नौ से नौ बजकर चालीस मिनट तक लाइव आओ। अंक किसे कहते हैं, बहुत छोटी बात है, परिभाषा कहीं पूछी नहीं जाती किसी परीक्षा में, लेकिन आपको पता होना चाहिए। जीरो से लेकर के नाइन तक, जीरो से लेकर के नाइन तक mathematics के ऐसे सिंबल जो ganit को लिखने के लिए प्रयोग किए जाते हैं वो अंक कहलाते हैं, ऐसा आप बोल सकते हैं, ठीक है। जीरो से लेकर नौ तक। दशमलव संख्या पद्धति में अंकों की संख्या कितनी होती है बताइए? दशमलव संख्या पद्धति में अंकों की संख्या कितनी होती है? वंदना चौहान आपको दिख नहीं रहा है। मोहम्मद हसन का सबसे सही जवाब था। सबसे छोटी अभाज्य संख्या जो होती है मेरे भाई वो होती है दो, टू। यहां पे अभाज्य की बात हो रही, विषम की नहीं। बढ़िया, चलो तो ये चीज आप समझ गए अंक क्या होता है, जीरो से लेकर के नाइन तक ऐसे सिंबल जिनको प्रयोग हम mathematics को दर्शाने के लिए करते हैं अंक कहलाते हैं, ऐसा आप कह सकते हैं। संख्या पद्धति में वो सॉरी दशमलव संख्या पद्धति में दस अंक होते हैं जीरो से लेकर नाइन तक। संख्या किसे कहते हैं? जैसे यहां पर मैंने लिखा है एक अंक सेवन, तो ये क्या है? ये संख्या नहीं है। लोग प्रायः पढ़ते हैं सात, संख्या सात, वो गलत है, ये अंक है। अगर सिंगल है तो वो अंक है, डबल हो गया तो वो संख्या हो गई। जैसे कोई सिंगल है अभी तो उसको कुंवारा बोला जाता है, अनमैरिड। डबल हो गए तो मैरिड हो गई, मतलब शादीशुदा हो गए। और अगर तुम सिंगल को शादीशुदा बोल रहे हो तो ये गलत है। तो ये सिंगल है तो एक अंक है, ये संख्या नहीं है। लेकिन इसके पीछे किसी की और जोड़ी लग गई आगे पीछे कहीं तो ये एक संख्या हो गई, ठीक है। अगर इसमें और भी कोई नंबर इनके साथ आ गए तब भी एक संख्या है। यानी आप कह सकते हो कि दो या दो से अधिक अंकों के समूह को संख्या कहते हैं।
दो या दो से अधिक अंकों के समूह को संख्या कहते हैं। बस सिंपल सा है, इसमें कहीं कोई परिभाषा पूछी जाती नहीं, आपको समझना है। मेन पॉइंट इसमें आपको जो पढ़ेंगे वो मतलब पढ़ाएंगे वो भाज्य अभाज्य और परिमेय अपरिमेय संख्या, ये कुछ सीखने वाली चीज है। आइए बात करते हैं आ, ये परिमेय अपरिमेय पूर्णांक धन पूर्णांक, इनके सबके पूर्वजों के बारे में, इनके दादा परदादा के बारे में बात करते हैं। तो भैया सबसे पहले जो पूर्वज थे, पैदा हुए थे, प्रकट हुए थे, उनका नाम था संख्या। देखो यहाँ पे समझो, अब सबसे पहले क्या था? संख्या। अब संख्या की हो गई शादी और इनके हो गए दो ही लड़के। इनका एक का नाम था वास्तविक संख्या, रियल नंबर, एक का नाम था काल्पनिक संख्या यानी इमेजिनरी नंबर। ठीक है, संख्या संख्या के दो भाग हुए, यानी दो बेटे हुए इनके, वास्तविक और काल्पनिक। अब देखो जो वास्तविक थे उनकी भी क्या हुई, शादी ब्याह हुई भाई, रियल नंबर की भी, और इनके भी दुई ही पैदा हुए जिनका नाम रखा गया परमीय और एक का अपरिमेय। यानी वास्तविक संख्या के दो पार्ट, परमीय और अपरिमेय। जो काल्पनिक संख्या थी ये रह गए, शादीशुदा नहीं हुए, ये कुंवारे रह गए, इनके और आगे कोई पार्ट नहीं हुए, मतलब इनके कोई संतान नहीं हुई, ऐसा समझ लो। तो इनकी आगे कोई भी वंश नहीं है, ये पे खत्म है। अब परमीय अपरिमेय में इसमें भी ये भाई साधु बन गए एकदम, इनके भी आगे कोई पार्ट नहीं हुए अपरिमेय के। और परमीय संख्या की इनकी भी शादी विवाह हुआ, इनके भी आगे पीढ़ी बढ़ी, और ये क्या क्या हुए इनके, एक प्राकृतिक, पूर्ण और पूर्णांक संख्या है। यानी ये अपनी पीछे दो पीढ़ी का रिकॉर्ड तोड़ चुके हैं। पीछे दो पीढ़ी में तो अगर आप देखो तो दो ही दो हो रहे थे, इनमें तीन हो गए। ये सब समझने के लिए चीजें हैं, अगर आप समझोगे तो ठीक है। वास्तविक संख्या को इंग्लिश में रियल नंबर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Real number, real number. इसको बोलते हैं इमेजिनरी, पता नहीं मेरी स्पेलिंग सही है ना, देख लेना, इमेजिनरी नंबर। इसको बोलते हैं, प्राकृतिक संख्या को बोलते हैं नेचुरल नंबर। क्या बोलते हैं? Natural number. पूर्ण संख्या को बोलते हैं होल नंबर, होल नंबर। इसको बोलते हैं इंटीजर नंबर। अब इनको एक एक को विस्तार से पढ़ेंगे, सभी फटाफट छाप लो, समझ लो, स्क्रीनशॉट ले लो। सचिन कमेंट आ रहा है, आप शांत रहो, क्योंकि तुम ना कुछ ज्यादा ही कॉपी पेस्ट कर रहे हो। चीकू, शिल्पी चौहान, समझ में आ रहा है? अनुज, सुमित, मनोज, वंदना चौहान।
ठीक है, आगे बढ़े। तो ये हो गया खत्म, चलें आगे। अब इसमें एक एक के बारे में विस्तार से पढ़ेंगे, ठीक है। सबसे पहला क्या है आपका? Real number. रियल नंबर क्या होता है, इसमें से कितने लोगों को पता है? बताओ फटाफट। आइए, तो सबसे पहले आप पढ़ेंगे रियल नंबर, वास्तविक संख्याएं। वास्तविक संख्याएं, इनका देखिए सिर्फ आपको समझना है बस। जितना भी आपने संख्या आज तक नॉर्मली बुक में या किताब में या क्वेश्चन में कहीं देखा होगा वो सभी रियल नंबर ही होती हैं, कहीं आपने इमेजिनरी नंबर नहीं देखा होगा, है ना। कल्पनाओं की दुनिया दिखती नहीं है। देखो इनकी परिभाषा लिख सकते हो कि किसी प्रकार का क्वेश्चन या समीकरण इत्यादि हल करने पर जो संख्याएं प्राप्त होती हैं वो रियल नंबर कहलाती हैं। कुछ भी नंबर आप ले लो, सभी रियल नंबर, ठीक है। ये सभी क्या है? रियल नंबर ही है सब। किसी को कोई डाउट नहीं ना? राहुल बहुत अच्छा है, आपका छूट गया है तो अभी तीन वीडियो यूट्यूब पे है, आप देखिए। और बाकी अब आगे के वीडियो यूट्यूब पे नहीं मिलने वाले हैं अगर आप रेगुलर लाइव में नहीं जुड़ेंगे तब, ठीक है। आ, मैं सामने से हट जाता हूं, देखो देखते रहो। इमेजिनरी नंबर, इमेजिनरी नंबर ये जो होता है काल्पनिक वाला, इनके बारे में हम आपको BASIC MATH में नहीं पढ़ाएंगे, इनका यहाँ पर कोई मतलब नहीं है, ठीक है। BASIC MATH में जो आप जीरो लेवल से पढ़ रहे हो उसमें काल्पनिक संख्या का कोई मतलब नहीं है, इसकी कोई बहुत बड़ी कहानी भी नहीं है, थोड़ा सा उल्टा पुल्टा है ये पागल टाइप का है, छोड़ दो इसको, ठीक है। डेली फ्री क्लास की नोटिफिकेशन अपडेट और जो क्लास यूट्यूब पे नहीं रहेगी उसको भी प्राइवेट करके हम इस Telegram channel में भेजेंगे। अगर आप PVR Study को टेलीग्राम पे ज्वाइन करते हैं तो आपको मिलेगा। अब मेन जो पढ़ना है उस पर चलते हैं, वो है सबसे पहले प्राकृतिक संख्या। देखिए इसमें अधिकांश चीजें आपको आती होंगी, लेकिन आपको सब्र बना के रखना है, तसल्ली रखना है, धैर्य रखना है और रुके रहना है, समझना है, ठीक है।
प्राकृतिक संख्या, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं नेचुरल नंबर। Natural number. आपने सुना होगा कि कुछ चीजें होती हैं जो नेचुरल होती हैं, जैसे पेड़, नदियां, पहाड़, जंगल, सब क्या है, प्राकृतिक हैं। किसी ने नदियां नहीं बनाया है ना। कभी सुने हो किसी राज्य में कि फलाने पार्टी ने, फलाने नेता ने एक नई नदी का आविष्कार कर दिया? बनाया है? नहीं ना। जो है उन्हीं में कुछ भी करें, इधर का उधर, वो अलग बात। तो ये नदियां पहाड़ कहां से आ गए मैथ में? नेचुरल वर्ड है, प्राकृतिक। तो ऐसी संख्याएं जो बिल्कुल नेचुरल होती हैं, नहीं प्राकृतिक होती हैं, ऐसा आप बोल सकते हो, जिनकी कोई आविष्कार या खोज नहीं हुआ, वो थी, पता नहीं कब से थी, मुझे भी नहीं मालूम, वो प्राकृतिक संख्याएं कहलाती हैं। दूसरी भाषा में आप ऐसा समझ सकते हैं कि ऐसी संख्याएं जिनको हम गिन सकते हैं, ऐसी संख्याएं जिनको हम गिन सकते हैं या उनको महसूस कर सकते हैं, फील कर सकते हैं, वो कहलाती हैं क्या? नेचुरल नंबर, यानी प्राकृतिक संख्या, जिनको काउंट कर सकें, काउंटिंग नंबर। ठीक है, इनकी स्टार्टिंग होती है वन से, यानी सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या क्या है? वन। बताइए, सबसे छोटी नेचुरल नंबर क्या है? वन। एक बार मैं फिर से बता दूं, अगर आपको ganit नहीं आती है, आप ganit से हार मान चुके हैं, कोई भी परीक्षा देते हैं आपको maths में ही दिक्कत होती है, और हाँ, आप बिल्कुल शर्माने वाली उम्र में पहुंच चुके हैं, यानी mathematics आपकी ऐसी है कि आप अपनी होने वाली और होने वाले से भी नहीं कह पा रहे हैं कि मेरी इतनी दिक्कत है, यानी आप भी हो चुके हैं इस तरीके के थर्टी सेवन एज के, और आपके भी लड़के बच्चे हो चुके हैं। अगर ऐसी कंडीशन है तो बता रहा हूं, बाकी इससे आप छोटे हैं तो और अच्छी बात है, तो भी हम आपको मैथ सिखाते हैं। यहाँ पे पूरा कमेंट फिलहाल नहीं पढ़ा पाएंगे, टाइम नहीं है, लेकिन बात समझिए कि ये थर्टी सेवन एज की है, एक स्टूडेंट है जिन्होंने कमेंट किया था। ऐसे बहुत से बच्चे हैं, एक आध कमेंट हम ले लेते हैं, दिखा देते हैं आपको। तो आप सही जगह जोड़ चुके हैं। हम आपको बिल्कुल जीरो से जोड़ घटाना गुणा भाग से सिखाएंगे, आप रेगुलर लाइव आएंगे, बस इतना आपको करना है। अगर इतना आप कर सकते हैं तो बढ़िया है, ठीक है। चलिए, प्राकृतिक संख्या हो गया। अगला है पूर्ण संख्या। तो मेरा कहना यह है कि आपको जो चीजें आ भी रही हैं फिर भी आप क्लास को देखेंगे, छोड़ के नहीं जाएंगे, देखेंगे। वीडियो बंद नहीं करेंगे आप, भले ना देखें जो आ रहा है, लेकिन वीडियो नहीं बंद होगा। अधूरे अधूरे से थे हम, मिलके तुमसे पूरे हो गए। अरे तुमसे नहीं, जीरो से। देखो कैसे, प्राकृतिक संख्याओं के परिवार में शून्य को शामिल कर लेने पर बनी संख्याएं पूर्ण संख्याएं कहलाती हैं।
यानी नेचुरल नंबर के परिवार में एक बहू आ गई जीरो वाली, जिनका नाम जीरो था, और इन्होंने पूरा सिस्टम बदल दिया। जीरो के बिना जो हम केवल नाइन तक गिनती गिन सकते थे, दस नहीं पहुंचते थे, कूदम कूद चलते थे ना, दस नहीं पहुंचते थे, फिर ग्यारह बारह से लेकर उन्नीस तक, फिर बीस पर रुक जाए, बीस आता ही नहीं था, जीरो था ही नहीं। तो <clears throat> तो जीरो पूर्ण संख्या क्या होगी? होल नंबर। प्राकृतिक संख्या के परिवार में शून्य को शामिल कर लेने पर बनी संख्याएं क्या कहलाती हैं? पूर्ण संख्याएं कहलाती हैं। ठीक है, समझ में आ रहा है? चलो आगे देखो, बढ़िया है। अगला है साथी मेरे पूर्णांक संख्या। क्या है? पूर्णांक संख्या। क्या आप पूर्णांक संख्या के बारे में सुने हो कहीं? अबे रुक जा रे। पूर्णांक संख्या के बारे में जानते हो? इंटीजर नंबर बोलते हैं इनको, इंटीजर नंबर। देखिए पूर्णांक संख्या के बारे में समझने के लिए इसको थोड़ा छोटा करना पड़ेगा। पूर्णांक दो प्रकार के होते हैं, सुना होगा, धन पूर्णांक, ऋण पूर्णांक। तो ऐसे आप कह सकते हो, इसको क्या बोलते हैं जानते हो? कितना जने जाना था वो? <clears throat> ना जानते हैं? इधर ऐसे होता है one two three four five, हाँ ऐसे देखे आना सब। इसको कहते हैं संख्या रेखा। ये ऐसे टेढ़ टेढ़ नहीं होती, सीधी होती है। यानी आप कह सकते हो कि संख्या रेखा पर उपस्थित सभी संख्याएं पूर्णांक संख्याएं कहलाती हैं। संख्या रेखा पर, अब संख्या रेखा पर अनलिमिटेड संख्याएं होती हैं, अनंत से लेके अनंत तक, अनंत से लेके अनंत तक, क्योंकि बीच में सुनना होता है। इधर वन से लेकर के इन्फिनिट तक जाती है, उधर भी माइनस में जाता है, वो भी इन्फिनिट तक जाता है। समझ रहे हो ना? किसी को कोनो तकलीफ? जॉनी वर्मा आ रहा समझ में? इनोसेंट गर्ल आपको भी आ रहा है? सलमान खान सारे शूटिंग वूटिंग छोड़ के यहाँ आ गए हो क्या? चलो देखो, तो संख्या रेखा पर उपस्थित सभी संख्याएं पूर्णांक संख्याएं कहलाती हैं। अब पूर्णांक संख्याओं में दो पूर्णांक होते हैं, एक होता है धन पूर्णांक, एक होता है ऋण पूर्णांक। इसको भी लिख लो, धन पूर्णांक <clears throat> ऋण पूर्णांक। अब देखिए, धन पूर्णांक संख्या रेखा पर शून्य के दाहिनी तरफ होता है और ऋण पूर्णांक शून्य के बाईं तरफ होता है। ऐसा ही तो है ना? हम्म, ये कंफ्यूजन है कोनो? संख्या रेखा पर शून्य के दाहिनी तरफ उपस्थित सभी संख्याएं धन पूर्णांक कहलाती हैं। राइट साइड ये अनंत तक होती है, इनफाइनाइट तक। और संख्या रेखा पर शून्य के बाईं ओर यानी लेफ्ट साइड, इसे निगेटिव इंटीजर बोलते हैं, इसको पॉजिटिव इंटीजर बोलते हैं। ठीक है, क्या बोलते हैं इसको? Positive integer. संख्या रेखा पर शून्य के लेफ्ट साइड जितनी भी नंबर्स मौजूद होती हैं वो क्या कहलाती हैं? ऋण पूर्णांक कहलाती हैं, निगेटिव इंटीजर कहलाती हैं। ganit सीखना है बबुआ तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। एक बार मैं फिर से बता दूं क्या कि चाहे कोई महल बनता है या झोपड़ी बनती है, बनती सब जमीन पे ही है। कुछ अपवाद को छोड़ दो तो आसमां में घर बनाएंगे उनकी बात छोड़ दो, वो सिर्फ कल्पनाओं में बनता है। <clears throat> तो मेरा कहने का ये मतलब है कि ये क्या है, ये जमीन ही है, वही तैयार कर रहे हैं हम आपकी जमीन। आप railway का ग्रुप डी देते हो, चपरासी का परीक्षा देते हो, या आप I S P C S बनने वाले हो, यूपीएससी देते हो, या आप टीचर बनना चाहते हो, या आर्मी सेना पुलिस में जाना चाहते हो, ये सबको पढ़ना है। जब तक इसको नहीं पढ़ोगे कल्याण नहीं होने वाला। अगर ganit पढ़ना है तो, और अगर जिंदगी जीना है, धरती पर रहना है तो ganit से पीछा नहीं छुड़ा सकते हो। और नहीं तो अभी नहीं तो दो चार साल बाद महसूस होगा तुम्हें, ठीक ना। यही शुरुआत है, यही बेस है। तो धन पूर्णांक, ऋण पूर्णांक, यानी आपने क्या पढ़ा? प्राकृतिक संख्या, पूर्ण संख्या, पूर्णांक संख्या। ठीक है, आगे का रानो। हम्म, सबसे पहले हम पीछे उच्छे शुरू करें का। हाँ, उसके बाद कुछ और चीजें बता देते हैं। प्राकृतिक संख्या में और भी पार्ट होते हैं। प्राकृतिक संख्या के पार्ट होते हैं सम, विषम, भाज्य, अभाज्य, सहभाज्य, ये सब प्राकृतिक संख्या के ही भाग होते हैं। अब उसको मैंने स्ट्रक्चर में नहीं बनाया था। चलिए आइए देखते हैं। <coughs> चलो देखो, बिल्कुल बेसिक है, जिनको आता है वो भी देखेंगे, जिनको ना आता है वो भी देखेंगे, कोई जाएगा नहीं। सम संख्याएं क्या होती हैं जानते हो? हाँ, सम संख्या इवन नंबर बोलते हैं ना इंग्लिश में।
बहुत आसान है, कहोगे ये तो हमारे बचुआ को आता है, छुटुआ को आता है, हमारे हम का पढ़ा रहे हैं उसको। पढ़ लो, सब्र रखो, तसल्ली रखो, थोड़ा धैर्य रखो। देखिए पहले बचपन में हम लोग ऐसा पढ़ते थे और पढ़ाते थे कि ऐसी संख्या जो दो से भाग करने पर कट जाए वो सम संख्या कहलाती है, और जो दो से भाग करने पर ना कटे जीरो शेषफल आ जाए वो विषम संख्या कहलाती है। लेकिन ये जमाना बीत चुका है। क्यों? क्योंकि अब ये इतना वक्त लोगों के पास नहीं है कि भाग करके जाने वो, समझ रहे हो कि नहीं? पहले इस्तेमाल करें फिर विश्वास करें, वो वाला डिटर्जेंट जा चुका है। अब क्या है, देख के जान जाओ एक नजर में, है ना, पहली नजर में। तो देखो पहली नजर में कैसे जानेंगे? ऐसी संख्या जिनका लास्ट अंक यानी अंतिम अंक जीरो, दो, चार, छह व आठ हो, ऐसी संख्या जिसका लास्ट डिजिट यानी अंतिम अंक, अंतिम इच्छा नहीं, जीरो दो चार छह आठ हो, वो सम संख्या कहलाती है। छाप लो भैया, सभी को पता था ना, ये बताओ एक बार ईमानदारी से, सभी जने को पता रहना हो। कमल किशोर, प्रिया यादव, सपना कुमारी, <clears throat> बहुत अच्छा। सभी जितने भी चेले जुड़े हैं भैया, क्लास को लाइक करो बाबू, ऐसे ईमानदारी के साथ बिल्कुल दिल से, आपको आपकी उसकी कसम है, उसकी मतलब समझ रहे हो ना। अब इससे आगे मैं क्या ही बोलूं, ये दिख रहा है कि नहीं यार? हमारे तो नहीं दिख रहा है। आज तो चांद आया है आसमान में, मैंने सुना है। किसका किसका चांद आया है? कुछ लोगों तो वहीं में गए हैं भाई, चांदी में, जाने दो। अभी कोई मुझे मैसेज भेजा था। विषम संख्या यानी ऑड नंबर। ऑड नंबर क्या होता है? वही परिभाषा अगर पुरानी वाली बात करें तो ऐसी संख्याएं जिनको दो से भाग करने पर जीरो शेषफल आ जाता है वो सम होती हैं, जिनमें नहीं आता वो विषम होती हैं। लेकिन इसमें भी थोड़ा सा अलग है, थोड़ा सा अलग। क्या देखो, ऐसी संख्या जिसका अंतिम अंक एक, तीन, पांच, सात व नौ होता है, ऐसी संख्या जिसका अंतिम अंक one three five seven one nine होता है वो विषम संख्याएं कहलाती हैं, है ना।
अनूप कुशवाहा समझ में आ रहा है? क्रिएटिव अनिक, वंदना चौहान जी बिल्कुल वंदना है ये। ये एचपी पटवारी या कुछ भी चीज के लिए मैंने कहा ना, जहां भी मैथ पढ़ना है। सम विषम हो गया। इसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वाला पॉइंट है, भाज्य अभाज्य वाला। हम्म बढ़िया है। इसको प्यार से देखिए, एक एक लाइन पकड़ पकड़ के पढ़िए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। live class एंड होने के बाद इसकी रिकॉर्डिंग यूट्यूब पे नहीं मिलेगी, हम डिलीट कर देंगे, क्योंकि हम बदल चुके हैं। अब हम आपको नहीं बदल सकते, अपने आप को बदल सकते हैं। अगर आपको पढ़ना है, आपको जरूरत है, लाइव आओ, नौ बजे से नौ बजकर चालीस मिनट तक लाइव देखो। अगर कोई डाउट होता है इसमें क्लास में तो इसकी प्राइवेट क्लास हम आपको भेज देंगे व्हाट्सएप पे, लेकिन यूट्यूब पे नहीं मिलने वाली है। और उनको मिलेगी जो आए हैं यहाँ पे, प्रूफ दिखाएंगे हम आए थे। स्क्रीनशॉट लेके रखे रहिएगा कमेंट वमेंट का, ठीक है, कि हम हैं। और भी बहुत सारी चीजें हमारे पास वेरीफाई करने के लिए, ऐसे नहीं मिलने वाला। चलो हाँ, बाकी जो इसको नहीं करना चाहते हैं, लाइव मजबूरी है, कोई दिक्कत है, नहीं आना चाहते हैं, वो PVR study app download करें, उसमें इनको सिस्टम से ये रिकॉर्डेड क्लास मिल जाएगी, ढूंढना खोजना नहीं पड़ेगा। भाज्य संख्या, कंपोजिट नंबर, कंपोजिट नंबर ये क्या होती है, कौन सी बीमारी का नाम है? चलो देखो भैया, भाज्य और अभाज्य, ये बहुत ही इंटरेस्टेड एग्जांपल इस पे मैं देता हूं आप सभी को। पता है कि नहीं? याद है किसी को? नहीं याद है? याद है तो ठीक है, नहीं याद है तो भी ठीक है। चलो देखो, भाज्य अभाज्य में क्या है, हाँ ऐसे मजा नहीं आएगी, और मजा आए ये वाला तरीका करो। देखो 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 ना, देखो ना, ये हो गया भाज्य और ये हो गया अभाज्य। Prime number, भाज्य और अभाज्य संख्या। देखिए समझिए यहाँ पे, इसके लिए आपको फैक्टर आना चाहिए। जैसे मैंने संख्या ले लिया सोलह, तो सोलह किस किस संख्या से फुली डिवाइड होगी, जरा प्यार से देखो, नजर से, एक नजर देखो बस। वन से हो जाएगी, टू से, फोर से, सिक्स से, ना एट से एंड सिक्सटीन से। देखो एक मतलब का है भैया, एक मतलब इन सब लिखा का है यहाँ है। एक मतलब ये भाग कि अगर सोलह में हम चार से भाग करब तो यहाँ जीरो शेषफल आए, ठीक। अगर सोलह में हम आठ से भाग करब आठ से, तब वो जीरो शेषफल आए। एक मतलब यही है कि ऐसी ऐसी संख्या जिससे भाग करे पे सोलह में जीरो शेषफल आए, उनका पकड़ के यहाँ लिखा जाए। ये कहाँ है इनके? इनके फैक्टर है, गुणनखंड है, इनके अपवर्तक हैं। ठीक है, समझ गए? एक बहुत मजेदार एग्जांपल आने वाला है, आपकी वाली से संबंधित है, समझना कैसे। देखो, और अगर अगर कम अगर का, इधर देखो ना, सत्रह ले लो, ये सिर्फ और सिर्फ वन और सेवनटीन से भाग करने पर जीरो शेषफल आएगा, बाकी और कोनो संख्या पैदा नहीं हुई है कि जिसको हिला दे, नहीं। इधर देखो, और मान लो बारह, इसका factor one two four six and twelve हो सकता है, बाकी कुछ नहीं हो सकता है। वहीं अगर हम थर्टीन ले लें तो इसका फैक्टर वन और थर्टीन होगा। इधर देख रहे हो, हम और तुम, वो नहीं है इसमें। जो पढ़े लिखे हैं लोग न्यूज व्यूज में रहते हैं वो लोग समझ रहे होंगे। हाँ कौन, हम और घरवाली, बस दो ही। इधर ऐसा ही है, वो नहीं है, मतलब बाहर वाली। इसमें देखो है, पहले मैथ की भाषा में समझ लीजिए, फिर आपको व्यवहारिक भाषा में भी बताऊंगा, सब्र रखिएगा, बहुत मजा आएगा। मैथ की भाषा में ऐसे है कि ऐसी संख्या जिसका गुणनखंड यानी फैक्टर सिर्फ वो संख्या हो और वन हो, बाकी कोई ना हो, वो संख्या खुद हो और वन हो, वो अभाज्य होती है। और ऐसी संख्या जिसका फैक्टर खुद तो हो ही, वन भी हो, लेकिन बाकी और भी कुछ हो, चाहे एक ही हो, ये नहीं जरूरी कि चार पांच ही हो, ये एक ही हो चाहे, ठीक है। अब देखो, इसको वो लोग बहुत अच्छे समझ सकते हैं जिनका कहीं अफेयर चल रहा है, अच्छा वाला, और जो नहीं सुनना चाहते हैं, बड़े धार्मिक टाइप के हों, कान में उंगली डाल लें। सुनो, आपने ये वर्ड सुना होगा, मैं अपने मुंह से नहीं बोलूंगा। कितने लोगों ने सुना है? इसका नाम भाई पहले आता है, सुना है? गर्लफ्रेंड एंड बॉयफ्रेंड, कोई बड़ी बात कोई गंदी बात नहीं है, सिंपल सा नाम है, दुनिया जानती है। देखो इसमें क्या होता है कि अधिकांश केस में, कई सारे केस में ऐसा मेरे पास मैटर आता है, क्योंकि मैं इसका भी एक क्लास चलाता हूं, समझ रहे हो, कि मेरी वाली का कहीं और चलने लगा, मेरे साथ तो चल ही रहा था, कहीं और चलने लगा। ऐसा नहीं है मेरे वाले का भी कहीं और चलने लगा, ऐसा भी आता है। हम्म, अब बताओ मैं क्या करूं, मैं जी नहीं पा रहा हूं उसके बिना। तो लेकिन इसका यहां क्या मतलब है? इसका यहां मतलब यह है कि ऐसा ऐसी आपकी गर्लफ्रेंड जिसके आप सिर्फ खुद ही हैं, मतलब आप ही आप हैं और कहीं नहीं चल रहा है, वो क्या है? अभाज्य। और ऐसी जिसके तुम और दोनों तो हो ही, बाकी तीन ठो और एक्स्ट्रा हैं जिनके बारे में तुम्हें नहीं पता है, वो भाज्य। समझ गए ना? तो ऐसे गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड जिनके अफेयर सिर्फ एक ही जगह चल रहे हैं वो अभाज्य, और जिनके कईयों जगह चल रहे हैं अनलिमिटेड, सात जगह, आठ जगह, दो जगह, तीन जगह, वो भाज्य हैं। अब ईमानदारी के साथ बताओ, आपके उसकी कसम है कि आप भाज्य हो कि अभाज्य हो। चलो बताओ, मैं ज्यादा कुछ नहीं बोल रहा हूं, सिर्फ भाज्य भाज्य। अगर भाज्य तो पी लिख के कमेंट करिए अभाज्य में, और भाज्य के लिए क्यू। चलो पी और क्यू में कमेंट करो एक बार। अब हो सकता है वो भी देख रही हो, देखो हमारे दिनेश भाई हैं, इनका तो दो जगह चल रहा है, तीसरी जगह लड़ाई हो रही है अभी। सब यही कहते हैं अभी तो हम सिंगल हैं, ऐसा इसलिए कहते हैं कि एक और सिग्नल है, सिग्नल हमेशा ये लोग ऐसा ही रखते हैं। देखो मुझे पता है जितने भी क्यू वाले हैं सब पी लिखेंगे, मुझे पता है। देखो सब पी लिख रहे हैं। अच्छा इतनी बड़ी दुनिया में सब वही है, तो फिर ये भारत चाइना को पीछे करके जनसंख्या में सबसे आगे काहे को जा रहा है? अरे वो हैं ये जिनकी हो गई शादी विवाह तब भी ये हाल है, और जिनकी नहीं हुई कितने तो वैसे मार दिए जाते हैं, वो जनसंख्या में गिने ही नहीं जा रहे हैं। तो झूठ ना बोलो, चलो आगे बढ़ते हैं। फिलहाल आज की क्लास में छोड़ो इसको, ये बहुत बड़ी कहानी है। चलें आगे, ठीक है, बहुत अच्छा। एक विजय है, यही क्यों बता रहे हैं, बहुत अच्छा विजय, वेरी गुड। तो सभी समझ गए ना? पक्का पक्का समझ गए ना? देखो धोखा होगा अभी, अब इसमें धोखा होगा कैसे, देखो कैसे धोखा वाली बात बताऊं कैसे। अब तुम्हें भाज्य अभाज्य पहचानने में दिक्कत होगी, देखो कैसे। आइए कुछ एग्जांपल देते हैं, समझना। क्वेश्चन नंबर इनको पांच लिखेंगे यहां पे समझने के लिए, ईमानदारी के साथ बताना। <coughs> निम्न में अभाज्य संख्या है, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, नन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। बताइए इनमें अभाज्य संख्या कौन सी है? फटाफट जवाब दीजिए। Five A, five B, five C या फाइव डी। चलिए जल्दी करिए।
अभी मैं सब लोग की सेटिंग कराऊंगा, सभी को अभाज्य बनाऊंगा, दिक्कत मत लो, मतलब भाज्य, अभाज्य नहीं भाज्य। लास्ट में बने तो रहो मेरे साथ। देखो मेरे साथ ना अगर आप रहोगे तो आपका कई फायदा है। एक तो आप जितने लोग सिंगल हो उनको डबल कर देंगे हम तुरंत, जस्ट क्लास के बाद। और भी बहुत कुछ मिलने वाला है, तो क्लास को पूरा देखना बस। आज तो आपकी अंतिम इच्छा पूरी हो जाएगी, मतलब समझ रहे हो। देखिए यही है ना धोखा, मैंने कहा था ना होगा और हो रहा है ना। अधिकतर लोग इसको अभाज्य बोल रहे हैं। क्या बोल रहे हैं? अभाज्य संख्या। मतलब सब गधाइये गोल वाले हैं का यार। और कौनो? अंजना शर्मा कह रही कि ए और सी, ए और सी अभाज्य है। अच्छा, शिवांशु राजपूत ये सी वाला बता रहे हैं। देखो मैं बताता हूं, देखो अधिकतर लोग इसमें गड़बड़ा रहे हैं। ये ई वाला सही है, गधा गोल एक ठोरा भाज्य नहीं है, सब भाज्य हैं। वैसे ना जैसे कहते हो मेरा वाला वफादार है, वैसे होता है, मेरा वाला ऐसा नहीं है। हम्म, देखो समझो यहाँ पे ये सभी संख्याएं क्या हैं? अभाज्य नहीं है, एक अभाज्य नहीं, सब भाज्य हैं। वैसे ये पूरी दुनिया है, ये पूरी दुनिया धोखेबाजी है, बेवफा है, समझ रहे हो? और तुम उसमें वफा खोजने निकलते हो। कहते हैं ना वो आचार्य प्रशांत को देखा करिए कि एक भिखमंगा दूसरे भिखमंगे से भीख मांग रहा है। कौन सी? प्यार वाली। उसके बारे में अभी अगली क्लास में बात करते हैं, एक प्यार वाली क्लास आएगी, उसमें इंतजार करिएगा। आइए देखिए यहाँ पे, ये अभाज्य नहीं है, भाज्य है। देखो कैसे, इसका फैक्टर होगा वन थ्री फाइव, तीन से भाग करो कट जाएगा, ये पांच से भी कट जाएगा, पंद्रह, अरे इतना तो बहुत है समझने के लिए, पच्चीस पचहत्तर। अब बताओ, मैंने कहा ना कि एक जगह ही अगर चल रहा है तो ठीक है, अभाज्य है, लेकिन जिनके अफेयर कई जगह चल रहे हैं वो भाज्य हैं। भाई देखो इनके कितनी जगह चल रहे हैं, ये खुद तो है ही है दूठी, ठीक है, एक्स्ट्रा में एक दो तीन चार, चार चार जगह चल रहे हैं, और इनको कह रहे हो कि बड़ा ईमानदार है ये, ऐसा हो नहीं सकता है। हम्म, वैसे इनको देखो वन थ्री सात नमाई तिरसठ होता है, नौ हाँ इक्कीस भी होता है। बताओ ये किस तरीके से अभाज्य है? कहो कितने लोग कह रहे थे तिरसठ को भाज्य है? नहीं कह रहे थे ना, सब अभाज्य कह रहे थे। तो ये सभी संख्याएं क्या हैं? अभाज्य संख्याएं, इसमें कोई भी नहीं है, सभी भाज्य हैं।
वंदना समझ में आ रहा है? मित्तल मुखर्जी, ठाकुर ऋषि सिंह आ रहा समझ में? कमेंट ना करो किसी का नाम लेके। चलो, वैसे सभी हैं, ये सभी अभाज्य नहीं है, सभी भाज्य संख्याएं हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर छह देखना आप ईमानदारी के साथ। निम्नलिखित में से कौन Prime Number है? अब की बार एक हो जाएगी, ऐसा बात नहीं है, हो जाएगी। सिक्सटी सिक्स, फिफ्टी वन, एक और है का? अ भैया लो तुम ही ले लो, चलो बताओ, बताइए जल्दी करिए। निम्नलिखित में से कौन अभाज्य संख्या है? अर्चू बताओ। ऋषि ब्लॉक किया जाएगा आपको। ऋषि, सचिन सावधान। क्वेश्चन नंबर छह है तो आंसर में सिक्स ए लिखोगे कमेंट में या सिक्स बी, तभी हम मानेंगे। अगर सिर्फ पी सी बी सी लिखोगे तो नहीं। वेरी गुड सुमित, ये कह रहे हैं क्लास खत्म करने का टाइम हो गया। ये तो वही है, देख रहे थे बैठ के कब खत्म हो, कब क्लास खत्म हो। चलो बहुत अच्छा, वेरी गुड। देखिए ऐसी संख्याएं जिनके फैक्टर उनको छोड़ के वन और यानी खुद और वन, इसके अलावा कुछ और एक्स्ट्रा है, तो वो क्या है? भाज्य संख्या है, अभाज्य नहीं है। जैसा कि इसमें अक्सर लोग सी बता रहे हैं और परवीन जी हैं वो बी बता रहे हैं। हम्म, नीलम बिल्कुल नहीं मिलेगी, कभी नहीं मिलेगी बाद में, बाद में PVR study ऐप में मिलेगी फीस जमा करके। डोंट फ्री, इंग्लिश सही है ना मेरी? बाद में फ्री नहीं मिलेगी। चलो देखो, फ्री पढ़ना है तो लाइव आओ नौ से नौ चालीस तक, और नहीं तो आप PVR Study ऐप में जाके सब्सक्रिप्शन लीजिए, कभी भी देखिए, एनी टाइम देखिए, डोंट वरी, कोई टेंशन की बात नहीं। चलो भैया, जो लोग इसको कह रहे हैं वो अपनी तसल्ली कर लें। इसका फैक्टर तीन है, सत्रह है और इक्यावन है। देखो इनके अफेयर कई जगह है, तो ये क्या है? अभाज्य नहीं है, भाज्य है। वैसे इसका दुई पंचे दस एंड दुई एकम दुई, ठीक है, सत्रह छक्का एक सौ दुई होता है, देख लो 102 को भाज्य कहने वाले, देख रहे हो, कह रहे थे कि मेरी वाली वफादार है, देख रहे हो इसकी वाले के कितने निकल रहे हैं। अब बताओ, देख रहे हो कितने निकल रहे हैं, एक तो ये खुद, एक ये। अभाज्य होने के लिए ये दोनों होने चाहिए, लेकिन इसमें एक्स्ट्रा कितना है, एक दो तीन चार, चार एक्स्ट्रा है, तो कहां से ये अभाज्य हुआ? हाँ? नीलू नंबर चल रहा है नीचे स्क्रीन पे, उस पर संपर्क करिए आप नंबर पे। आइए देखिए आगे, इसका कोई फैक्टर है वन वन थ्री, और भी कोई है क्या? देखो दो से तो विभाज्य है नहीं, तीन से भी है नहीं, चार से भी है नहीं, पांच से भी है नहीं, और जब तीन से नहीं है तो छह से भी नहीं है, सात से भी नहीं है, फिर है किससे दादा? ये नहीं है, मुझे नहीं लगता कि विभाज्य है किसी से। इसका आंसर सी कह सकते हो, ठीक है। आइए आज का टॉपिक है रेशनल और इरेशनल नंबर। तो प्यारे बच्चों, क्या आप इस सवाल का जवाब दे सकते हो? अगर हाँ तो फट से बता दो कौन सा ऑप्शन सही है, जल्दी करिए। इसमें रेशनल नंबर कौन है? Nitya Verma, Sheetal Kumari, Shankar, Monika, pro rider, Lakhan, Karan, Anjali Katiyar, Sonu, Ramchandra Paswan, Bindiya, Jyoti, Mohit. Comment सबके आ रहे हैं, बहुत बहुत thank you आप सभी को। क्लास को लाइक शेयर करें बाबू, ठीक है, आपकी जिम्मेदारी है, आपकी पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। हम यूट्यूब पर फ्री पढ़ाएंगे लेकिन आप क्लास को लाइक करेंगे। इसमें रेशनल नंबर जो है वो डी वाला सही है, कैसे और क्यों, इसके लिए आप अगले क्लास मतलब आगे देखिए, पढ़ा रहे हैं, सब बताते हैं क्यों डी वाला सही है। बाकी सभी रेशनल हैं क्योंकि इनकी कोई भी एक पूर्ण संख्या मतलब वर्गमूल नहीं होगी। रेशनल नंबर की परिभाषा और इनको समझिए कि होती क्या है। इसमें से आप लोग ये बताओ, क्या ये सभी संख्याएं जो लिखी गई हैं वो रेशनल नंबर हैं? एक बार हाँ या नहीं में जवाब दे दीजिए, हम आगे बढ़ते हैं और फिर मतलब की बात करते हैं आपसे। और इधर इसको हटा दो भैया, रास्ते में रखे हो। आइए, इसकी एक सीधी सीधी परिभाषा होती है कि ऐसी संख्या जिसको P अपान Q के रूप में लिखा जा सकता है वो रेशनल नंबर होती है। तो भैया इसका क्या मतलब है रूप में लिखा जा सकता है? इसका मतलब ये है कि ऐसी संख्या जिसको नौटंकी का संख्या तो छोड़ो, एक दूसरा एग्जांपल समझो। नौटंकी का जोकर देखे हो? नहीं देखे हो? कोई अगर डांस वगैरह का प्रोग्राम हो रहा है उसको देखे हो? देखे हो ना? अच्छा, अभी हाल ही में रामलीला का प्रोग्राम हर जगह चल रहे थे शहरों में, देखा था गांव में भी देखा था ना? तो रामलीला के प्रोग्राम में जो उसमें कोई भी प्रकार का रोल करते हो क्या होते हैं? इंसान ही तो होते हैं ना, इंसान ही तो होते हैं ना, हा? समझ रहे हो? यानी अब देखिए इसमें हम कोई प्रकार की ऐसी कोई टिप्पणी नहीं कर रहे हैं कुछ गलत प्रकार की। अब ऐसा समझो कि अगर किसी को किसी इंसान का कोई रोल करना है, हम्म ठीक है, मान लीजिए उसमें ये बात तो आप लोग बुरे सेंस में नहीं लीजिएगा, मान लीजिए कि बजरंगबली जी का रोल करना है, तो अब कोई एक इंसान होगा, लड़का होगा जो बजरंगबली का रोल कर सकता है, कर सकता है ना। अब कहते हैं गाय हमारी माता है, है ना, अच्छी बात है, हर कोई सम्मान करता है। अब अगर कहिए कि आप किसी गाय को या किसी बछड़े को या किसी ऐसे चीज को मतलब मतलब मेरा समझ रहे हो, क्या ऐसा बनाया जा सकता है? नहीं, क्योंकि उसकी बनावट बिल्कुल अलग है। मेरा मतलब समझिएगा मैं कहना क्या चाहता हूँ, उसकी बनावट अलग है, स्ट्रक्चर अलग है, तो ऐसा नहीं दिखाया जा सकता है, वो ऐसा बिहेव भी नहीं कर पाएगा। मतलब समझ रहे हो, एक इंसान ही हो सकता है। हाँ, लेकिन शंकर जी का नंदी आपने देखा है? शंकर जी का नंदी, अब क्या उसमें कोई इंसान बन पाएगा? नहीं ना, उसमें तो वही गाय ही बनेगी। तो मेरा कहने का ये मतलब था, दोनों मतलब पूरा समझिएगा। मेरा कहने का ये मतलब है कि जो P अपान Q का रूप है, इस रूप में जो संख्या लिखी जा सके, यानी देखो इस पे ना तो कोई अंडर रूट है, मेन यही अंडर रूट ही है इसमें एक जो लफड़ा करता है जिसको नहीं लिखा जा सकता है, और ना ही कुछ एग्जाम्पल देखोगे तभी समझ में आएगा। जैसे देखिए P अपान Q का रूप क्या है, ये ग्यारह बटा सात क्या है, P अपान Q का रूप है। हाँ समझना यहाँ पे, ये भी तो P अपान Q के रूप का है। ये रूप का का मतलब समझना, रूप का का क्या मतलब होता है ये समझो, सब छोड़ो। देखो जैसे अगर मैंने कहा आ, थोड़ा सा रुकना, मैं कुछ सामान लेके आता हूं, आधा मिनट रुकना, बताता हूं रूप का, का क्या मतलब होता है। अब यहाँ देखो एग्जाम्पल आज जो मेरे दिमाग में आ रहा है, समझो, क्या ये दोनों सेम रूप के हैं कि नहीं?
बताइए, जिन्हें आपने अगर math में समरूप पढ़ा होगा, ये समरूप हैं, सर्वांगसम नहीं है। तो एक प्रकार से इसमें कहा जाए, जहां तक मुझे पता है कि समरूप होना चाहिए। ठीक है, इसको देख रहे हो, हा? क्या है ये? समरूप है, सेम रूप है, छोटा बड़ा है अलग बात है, बाकी बनावट वैसे है कि नहीं है ना सेम। और ये क्या है? सर्वांगसम, कलर भले अलग है, ये सर्वांगसम है। लेकिन अगर इनकी जोड़ी लगा दोगे इनके साथ तो बताओ ये सर्वांगसम है कि समरूप? ये कुछ नहीं है, न सर्वांगसम है न समरूप है, ना तो इसकी तरह इसकी बनावट है, स्ट्रक्चर है, और ना ही इस मतलब इसके कोई पार्ट या कोई अंग प्रत्यंग इससे मैच करते हैं। अब अगर नहीं समझे तो फिर हमारे पास और कोई दवाई नहीं है। तो अब मतलब समझना, मतलब समझना यहाँ पे जो मैंने दोनों डिब्बी आपको दिखाई थी उसका मतलब समझना। अब ये ना कहना कि ये पी जो है ये तो 11 के जैसे नहीं है, मतलब मुझे लगता है ढेर सारा एग्जाम्पल बताएंगे तभी समझ में आएगा, छोड़िए। परिमेय के साथ साथ अपरिमेय भी सिखाया जाएगा तभी आप समझ पाएंगे बहुत अच्छे तरीके से। बाकी चीजें तो कुछ लोग समझ रहे होंगे, है ना। चलिए, तो ये सभी संख्याएं क्या है जितनी है परिमेय संख्या है, सभी परिमेय संख्या है। फिर सवाल उठता है अपरिमेय संख्या क्या है। अभी दोनों में जब अंतर समझाएंगे तो बहुत अच्छा आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। चलो बने रहो हमारे साथ। देखो यहाँ पे रोहित कुमार कमेंट आ रहा है आपका, हम्म, संभवी कमेंट आपका भी आ रहा है, महक, बिंदिया सैनी, सागर यादव, नेमपाल सिंह। चलो भैया आओ, ये सभी रेफनल नंबर हैं क्योंकि सबको पी अपान क्यू के रूप में लिखा जा सकता है। 3.5 को हम पैंतीस बटा दस लिख सकते हैं, पैंतीस बटा दस लिख सकते हैं ना। और इसको जो 25 वाला है ना, इसको आप क्या लिख सकते हो, इसको आप 5 लिख सकते हो, है ना। 0.5 पे बार है, इसको आप पांच बटा नौ लिख सकते हो। ये सभी पी अपान क्यू के रूप में लिखे जा सकते हैं। अब आपके मन में चल रहा होगा कि आखिर वो कौन सी संख्या है जिसको नहीं लिखा जा सकता है। ये सब तो यही बता रहे हो, लिखा जा सकता, लिखा जा सकता। देखो बताता हूं, जिनको नहीं लिखा जा सकता वो भी देख लो, सब्र रखो। जैसे under root thirty seven, under root thirty seven, क्या अंडर रूट थर्टी सेवन को पी अपान क्यू के रूप में लिखा जा सकता है? ए चल यार, देखो यहाँ पे जैसे अंडर रूट थर्टी सेवन, क्या इसको भी पी अपान क्यू के रूप में लिख सकते हैं? यहाँ पे समझने की कोशिश करना, इसको अगर हम करें इक्वल पी अपान क्यू तो क्या इसके बराबर है? ऐसा हो सकता है? इसके नीचे वन छुपा सकते हैं, ठीक है। नहीं, देखो ये टोपी पहना है और ये टोपी नहीं पहना है, इसके खोपड़ी पे ये अगर लगा होता ऐसे तो हम कह सकते थे कि हाँ ठीक है बराबर है, हाँ पी जो है जै जो हाल मेरी है वही हाल तेरी भी है। लेकिन जैसे होता नहीं प्यार में धोखे में, एक जिसकी सच्ची मोहब्बत रहती तड़पता है, सारा काम धाम छोड़ के बिल्कुल बेहोश हो जाता है, उसी के पीछे पागल हो जाता है, और दूसरा चीट करने वाला अपनी जिंदगी में मस्त रहता है, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता। समझ रहे हो? तो मेरा मतलब समझो कि दोनों तरफ हाल सेम नहीं है, इसलिए गड़बड़ है वहाँ। वैसे यहाँ क्या है, यहाँ पे देखो इनकी हाल सेम नहीं है, इसके ऊपर ये रूट का चिन्ह लगा बट इसके ऊपर नहीं लगा है, तो ये रूट का चिन्ह हट भी नहीं सकता है। क्यों? अगर इसका रूट का चिन्ह हटेगा तो कोई एक पूर्ण संख्या नहीं मिलेगी, क्योंकि 37 जो है एक पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। तो हम कह सकते हैं कि ये दोनों आपस में बराबर नहीं हो सकते, does not equal P upon Q, ये परिमेय संख्या नहीं है, अपरिमेय संख्या है। बात समझ में आई कि नहीं? सभी को समझ में आई? विपिन कुमार कमेंट आपका दिखाई दे रहा है, आप चुपचाप पढ़ाई करिए। पार्टी किया होती कि नहीं भाई, कहना क्या चाहते हैं, नंबर पे संपर्क करिए। चलिए आगे देखिए और मतलब की बात थोड़ा सा और समझिए। एक तो ये एग्जाम्पल हो गया, आ, इसको अगर मैं नए पेज पे बताऊं तो सही रहेगा, नहीं मुझे डिलीट करना पड़ जाता है यहाँ से। एक मिनट रुकना भैया, रुको ओ। चलो देखो यहां पर हेडिंग डालिए अपरिमेय, ऐसे नहीं मजा आएगी, यहां पे ऐसे लिखो परिमेय संख्या, यहां पर लिखिए अपरिमेय संख्या, इरेशनल नंबर, ठीक है। अब समझना मतलब क्या कहना है आपका, यहां पे देखना। परिमेय तो मैंने आपको बता ही दिया मोटा मोटा, अपरिमेय में हम बात कर रहे थे। जैसे पहला अंडर रूट थर्टी सेवन, ये अपरिमेय संख्या है क्योंकि ये पी अपान क्यू के बराबर नहीं है। दूसरा जैसे अंडर रूट टू प्लस फाइव, अगर इसके नीचे हम वन भी लिख दें फिर भी ये इक्वल पी अपान क्यू नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि ये अंडर रूट वाली जो मुसीबत है हटने वाली नहीं है। अगर इसको हम हटाएंगे भी तो एक पूर्ण संख्या नहीं आएगी। हम्म, समझ रहे हो? वैसे अगर इसकी कंपेयर में इधर हम लिखें तो ऐसे Under root twenty five plus तीन, ये परिमेय संख्या है, ये परिमेय संख्या है। बताओ काहे को है? क्योंकि इसका वर्गमूल आसानी से हट सकता है, छोड़ सकता है, तो ये क्या हो जाएगा पांच और ये तीन बराबर आठ बटा एक, यानी पी अपान क्यू। तो ये मत सोचना कि अगर किसी पे वर्गमूल का चिन्ह लग गया तो वो अपरिमेय है, नहीं, कंडीशन पर डिपेंड करता है। अगर उसका वर्गमूल निकल जाता पूरी तरह से तो वो परिमेय है, नहीं निकलता है तो अपरिमेय है। ये क्लास आज हर किसी को मजेदार नहीं लग रही होगी। महक सागर क्लास को पूरा देखेंगी तो बिल्कुल बहुत अच्छे से आएगा। अनीता सहाय, अमन केसरवानी, अमन जी शुरू में लिखा था, अगर आपने देखा होगा तो रेफनल ही रेफनल लिखा था ना। हाँ? आप कहो कि जितनी जगह हम लिखें उतनी जगह इंग्लिश लिखें तो नहीं, ऐसा नहीं हो सकता है, ठीक है। अगर आपने शुरू में देखा होगा तो शुरू में देखिए यहाँ पे लिखा है रेफनल और इरेफनल नंबर लिखा है ना, तो ये प्रिंटिंग वाला तो काम है नहीं, ये लिखा जा रहा हाथ से, यहाँ पे लिखा है। तो आप कहो कि अगर हर जगह हम हिंदी लिखें फिर इंग्लिश लिखें फिर इंग्लिश फिर हिंदी, तो नहीं। छाप लिया, आगे बढ़े। चलिए तो पहले वाले के तरीके पे चलें। अगर जैसे इधर है इसकी कंपेयर में अगर इधर लिखें परिमेय, तो जैसे अगर ये अंडर रूट या घनमूल का चिन्ह है सात सौ उनतीस, तो क्या है पता है, ये पी अपान क्यू के बराबर है। इसे आप लिख सकते हो पी अपान क्यू के बराबर। कैसे पता है? देखो इसका घनमूल नौ आएगा क्योंकि यहाँ पे घनमूल का चिन्ह लगा है, और नौ को आप लिख सकते हो नौ बटा एक, यानी इक्वल पी अपान क्यू। तो ये क्या है, परिमेय संख्या है, नॉट इरेशनल नंबर। किसी के मन में कोई डाउट कोई तकलीफ तो बताओ मुझे। नहीं ना, कोई डाउट नहीं। पार्थ समझ में आ रहा है? तूफान अहिरवार आ रहा है? सभी छात्र टेलीग्राम पे PVR Study को ज्वाइन करें, जिससे कि उन्हें सारी फ्री क्लास की notification, PDF notes, study material जो भी हमारे पास हो सके उन्हें हम दे सकें, ठीक है। तो ये नाम है PVR Study. चलिए जवाब दीजिए, निम्नलिखित में कौन इरेशनल नंबर है? Select irrational number. देखो बाबू सेकंड नंबर क्वेश्चन है, अगर ए वाला आपको लग रहा सही है तो आप कमेंट में टू ए लिखेंगे, जिनको लग रहा है टू सी सही है वो टू सी लिखेंगे। क्वेश्चन नंबर और ऑप्शन नंबर दोनों लिखेंगे। चलो जल्दी करो। लखन करण आ रहा समझ में? आकाश शुक्ला, एनडीए डिफेंस, बताइए आ रहा सबको ना? तो क्लास को लाइक का नहीं करते यार सब भैया।
फटाफट सभी बच्चे क्लास को लाइक करें, बहुत जल्दी। आपकी जिम्मेदारी है, मैं यूट्यूब पर यह बैच पूरा फ्री पढ़ाऊंगा, पूरा फ्री। बस कंडीशन है कि आपको लाइव देखना होगा, क्योंकि आपकी शौक होती है ना लाइव की, लाइव के बाद नहीं देख पाओगे, डिलीट कर दिया जाएगा। जो बच्चे क्लास में आए हैं वो रिक्वेस्ट करेंगे तो उन्हें प्राइवेट लिंक भेजा जाएगा इसका, वो देख सकते हैं बाद में। सबसे पहला कोई जवाब दिया है इसमें तो उनका नाम है सोनू कुमार, सागर यादव, पूनम, पिंकी, नित्या, सचिन, ज्योति, संगीता, अनूप। अपरिमेय संख्या कौन है इसमें? जनाब बहुत अच्छे, ये अपरिमेय है क्योंकि यहाँ पे घनमूल का चिन्ह लगा है और 81 एक पूर्ण घन संख्या नहीं है, ये not perfect cube number, 81 perfect cube number नहीं है। इसका घनमूल करोगे तो सात सत्ता उनचास सत्ते तीन सौ तिरालीस सात आ जाएगा, इसका घनमूल करोगे तो पांच आ जाएगा, इसका करोगे तो नौ आ जाएगा, बट एक का करोगे तो क्या आएगा चाचा? जो भी आएगा दशमलव में आएगा। देखो कैसे, अगर पूर्ण घन संख्या की हम बात करें तो सबसे छोटी पूर्ण घन संख्या एक, फिर आठ, फिर सत्ताईस, फिर चौसठ, फिर 125। चौसठ के बाद 125 होता है, उसके बीच में है, तो इसका जो भी आएगा फोर पॉइंट समथिंग आएगा, दशमलव में आएगा। लेजेंड सॉरी लाइव गॉड इनका नाम है। क्लास के एक मिनट के बाद डिलीट कर दिया जाएगा, सिर्फ एक मिनट में। और तुम अगर सोचो कि हम डाउनलोड कर लेंगे तब करेंगे तो, तो भी नहीं चलेगा, वो नहीं चलेगा। अगर हम अपने पास से डिलीट कर देंगे तुम डाउनलोड भी कर लोगे, नहीं चलेगा। और हम डाउनलोड करने देंगे नहीं, यू डोंट वरी। चलो, अरे यार क्यों करना चाहते हो भाई डाउनलोड, क्यों रखना चाहते हो? आपको एक चीज पता है, मैं कम से कम सत्तर किताब ऐसे रखा हूं, थोड़ा बहुत झूठ भले बोल रहा हूं लेकिन तब भी बीस पच्चीस तो होंगी, जिनको मैं पढ़ने के लिए लाया हूं, लेकिन आज तक मैंने एक को पन्ना नहीं पढ़ा उनकी। क्यों पता है? क्योंकि मैं ला के रखा हूं, खुश हूं कि हाँ है। एक दिन ठीक हो गई थी, उसको मैं रात भर खोजा। क्यों? क्योंकि वो गायब हो गई थी, नहीं मिल रही थी, और मिल गई तो फिर रख दिया। वैसे होता है, अगर तुम इसको डाउनलोड करके रख लोगे, रखे रहोगे, बस तसल्ली रहेगी जियरा में, हाँ धरे यही, पढ़बा ना कब्बो, समझ रहे हो ना? नहीं पढ़ोगे मुझे पता है, इसलिए डाउनलोड करके रखने की कोशिश ना करिए, पढ़ाई करिए।
चलिए तीसरे में जवाब दीजिए, तीसरे में जवाब दीजिए। अगर थर्ड में ए सही है तो आप कमेंट करिए थ्री ए, अगर डी सही है तो तीन डी और सी सही है तो तीन सी। बताइए, अभी आगे कॉन्सेप्ट सिखाऊंगा, पहले दो तीन प्रैक्टिस कर लीजिए तब। देखो बाबू, जिनको भी सीखना है जवाब दीजिए, बात नहीं करेंगे, बाद में बात होगी। इनके कमेंट अगर हम लेंगे तो हमें ये पागल करके छोड़ेंगे। छोड़ो, एक लाइन में जरूर कहूंगा कि क्लास नौ बजे शुरू होती है, सारा काम धाम छोड़ के नौ बजे के पहले आठ बजकर पचास मिनट पे बैठ जाया करिए, क्योंकि फ्री भी लेना है ना। हाँ, जिनको ये सब लफड़ा नहीं करना है वो एप्लीकेशन में पांच नवंबर से एकलव्य बैच ज्वाइन करें, कोई इंतजार नहीं करना पड़ेगा किसी का। जब मन करे तब देखना, रात के दो बजे देखना, सुबह छह बजे देखना, दोपहर में तीन बजे देखना, कोनो दिक्कत नहीं रहेगी। ठीक है, एकलव्य बैच ज्वाइन कर लीजिए। बहुत अच्छा, जो बच्चे जवाब दे दिए वेरी गुड। तो ये एकलव्य बैच बाबू आ रहा है, इसमें लिमिटेड सीटें हैं, प्रथम सौ बच्चों को मिलेगा भारी डिस्काउंट। अगर आप भी इच्छुक हैं तो जल्दी करें, कहीं ये मौका आपसे छूट ना जाए। इसमें एक और भी अच्छी बात है, बता देता हूं फिर आगे बढ़ता हूं। इसमें एक प्लान है ट्रिपल नाइन का, जिसमें आपको पूरे चौबीस महीने के लिए पूरा बेसिक एनसीईआरटी मिलेगा टेन तक। अब बताओ इससे सस्ता और क्या चाहते हो? आज के टाइम में जहां ढाई सौ रुपये किलो टमाटर और सौ रुपये किलो प्याज बिक रही है, वहां दस किलो प्याज का दाम है, हाँ दस किलो प्याज का दाम है, दो साल चलेगा, और तुम दस किलो प्याज लेके रख लोगे दो साल में सड़ के माटी हो जाएगी। अब बताओ, अगर पढ़ लिए तो प्याज और आलू फैक्ट्री खोल सकते हो, मतलब समझ रहे हो, फैक्ट्री मतलब कुछ ज्यादा हो गया क्या? चलो ठीक है, मेरा समझ गए ना मेरी बात, चलिए आगे बढ़े। अरे पढ़ लिख के किसान भी तो बन सकते हो, हम लोग खुद ही किसान हैं। अभी देखो धान की पिटाई हो रही है, तो ये हो गया। थर्ड नंबर में कौन कौन बताया? वेरी गुड, आइए बताता हूं। देखिए कह रहा है इनमें इरेशनल नंबर कौन है? इरेशनल नंबर यानी अपरिमेय संख्या। अपरिमेय संख्या कौन कौन सी है इसमें?
देखो ये डॉट डॉट करके अनंत तक है, इनफाइनाइट तक है। इसको अगर हम बात करें तो ट्वेंटी थ्री अपान हंड्रेड लिख सकते हैं। अगर इसको बात करें तो फाइव अपान सेवन लिख सकते हैं, माइनस पाँच बटा सात भी लिख सकते हैं, ठीक है। इसकी अगर बात करें तो तीन बटा नौ लिख सकते हैं, लेकिन अगर इसकी बात करें तो इसका हम कुछ नहीं कर सकते हैं, जैसे है वैसे रहेगा, तो वही अपरिमेय संख्या है। तीन में ए सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब कुछ कॉन्सेप्ट आपको बता देते हैं, ठीक है। देखिए मैंने वहां पे सबसे पहले टाइप डाल रखा था, level first and level second के क्वेश्चन। तो ये लेवल फर्स्ट के क्वेश्चन है, लेवल फर्स्ट के क्वेश्चन है ये, समझना। लेवल फर्स्ट में सबसे आसान आसान क्वेश्चन है। ये परिमेय संख्या होती हैं सभी जो आपको दिख रही हैं लगभग में, एक आध अपरिमेय संख्या है उसके बारे में बताएंगे, ठीक है। इन सबको P अपान क्यू के रूप में क्या करना चाहिए, लिखा जा सकता है, चिन्ह से कोई मतलब नहीं है विशेष रूप से। ये परिमेय संख्या है क्योंकि जीरो आएगा, बट बाबू ये अपरिमेय संख्या है, ये परिमेय नहीं है। ऊपर ये अपरिमेय है, परिमेय नहीं है। सभी को समझ में आ रहा है ना? इनको P अपान क्यू के रूप में लिखा जा सकता है, इनको P अपान क्यू के रूप में, ये परिमेय संख्या है। ये लेवल फर्स्ट के क्वेश्चन है, सबसे आसान वाले, इसको तो बता ही दिया हूं। चलें आगे, आइए। तो लेवल सेकंड में आ जाओ, लेवल सेकंड में आ जाओ।
हम्म बढ़िया। चलिए, ये लेवल सेकंड के क्वेश्चन है। साथियों, ये पॉइंट में होते हैं, इनमें कुछ परिमेय भी है, कुछ अपरिमेय भी है। क्या आपको इसमें कोई अपरिमेय संख्या दिख रही है एनीवन? कोई बताएगा? हाँ दिख रही है, अपरिमेय संख्या दिख रही है। देखो, इसको हम लिख सकते हैं पांच बटे दस, क्योंकि एक अंक पर पॉइंट है। इसको हम लिख सकते हैं दो अंक पर दशमलव है तो तीन सौ चौदह बटा सौ, ठीक है। अगर किसी भी गिनती में नीचे जीरो होता है तो इसका मान अनंत होता है, इनफाइनाइट होता है। ये परिमेय संख्या नहीं होगा। क्या होगा ये? ये अपरिमेय संख्या होगा। इसको हम लिख सकते हैं ट्वेंटी फाइव अपान टेन, ये क्या होगा? परिमेय संख्या होगा। आज की क्लास में हम आपको रेशनल और इरेशनल सिखा रहे हैं, ठीक है। आप लोग अपने सोना बाबू से थोड़ा पीछा छुड़ा के इंटरनेट बचा के रखिएगा, ठीक है, क्योंकि कुछ लोगों का मेरे पास कंप्लेन और मैसेज आ रहा था, रिक्वेस्ट आ रही थी कि देखने दिखाने के चक्कर में इंटरनेट खत्म हो जाता है, शाम को क्लास नहीं ले पाते हैं, तो वहाँ देखोगे तो कुछ हासिल होगा नहीं। हाँ, और अगर यहाँ देखोगे तो ज़िंदगी में कुछ कर जाओगे। आइए लेवल थर्ड में बात करते हैं। लेवल थर्ड के क्वेश्चन, जैसे अगर ये है थर्टी सिक्स बटा तेरह, क्या ये परिमेय है या अपरिमेय है, मुझे ये बताओ पहले। रेशनल है या इरेशनल है? अगर रेशनल है तो पी, इरेशनल है तो क्यू लिखिए। मैं आपके सामने से हट चुका हूं। सुमन प्रजापति, अगर नहीं पढ़ना है तो कोई बात नहीं, बहुत अच्छी है। अमन जी, आप PVR study ऐप में एकलव्य बैच ज्वाइन करिए। बाबू देखो भैया, जिनको भी रात में लाइव आना अच्छा नहीं लगता है, इंपॉर्टेंट काम है, वो PVR study ऐप में पाँच नवंबर से एकलव्य बैच आ रहा है, उसको ज्वाइन कर लें। कभी भी देखें, किसी भी समय देखें, कोई लफड़ा नहीं है। बहुत अच्छा, ये इरेशनल नंबर है, ये है इरेशनल नंबर, अपरिमेय संख्या। इसमें सबसे पहला जवाब देने वालों में जिनका नाम है, उनका नाम है भूपेश, सोनू, जगनारायण, रोहित, सचिन यादव, शांभवी मिश्रा, पूजा, अनूप, मोहम्मद हसन, संगीता, नित्या, सौरभ, सुरेंद्र, सुभद्रा आर्या।
क्यों? क्योंकि इसमें कोई भी ना तो थर्टी सिक्स ना तो ये तेरह, कोई भी पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। कैसे नहीं है, ऐसा कैसे कह दिया है? एक ठू है एक ठू नहीं है, तो ये छह बटा अंडर रूट तेरह आ जाएगा, क्योंकि थर्टी सिक्स एक पूर्ण वर्ग संख्या है, फिर भी ये अपरिमेय ही होगी, क्योंकि ये पी अपान क्यू के रूप में नहीं लिखा जा सकता है, क्योंकि थर्टीन का वर्गमूल नहीं हटाया जा सकता इसका चिन्ह मतलब रूट का, ठीक है। अगर हटाएंगे तो एक पूर्ण संख्या नहीं आएगी। उम्मीद है कि आपको पूरी बात समझ में आई। अपरिमेय संख्या अंडर रूट पच्चीस बटा सत्रह, ये बताओ क्या है, परिमेय है कि अपरिमेय? बताओ भैया, रेशनल है कि रेशनल? विनय कुमार बताओ, अनिज, अनुज, अभिनव, परिमेय अपरिमेय क्या है? बहुत अच्छा, वेरी गुड बच्चा, वेरी गुड, बहुत अच्छा, ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड। ये परिमेय संख्या है चच्चा, क्योंकि इसका वर्गमूल प्लस माइनस का फाइव आएगा, तो फाइव अपन सेवनटीन आप लिख सकता हो। इसको चाहे तो पांच बटा सत्रह लिखो और चाहे तो माइनस पांच बटा सत्रह लिखो, दो जगह से लिख सकते हो, दो तरीका से। बट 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 का है पता है तुम्हें, दोनों परिमेय संख्या है। परिमेय संख्या है या अपरिमेय नहीं है? अच्छा, तो यही में लगे हाथ ही बतावा सब ही कि अंडर रूट दस परिमेय है का परिमेय है हो? हम्म, बतावा हो पंचो, ये परिमेय है का परिमेय? इसका कोड है यक्स एंड वाई। वाई मतलब अपरिमेय, यक्स मतलब परिमेय। बताओ अगर ये परिमेय संख्या है तो आप यक्स लिखेंगे कमेंट में, अपरिमेय है तो Y. Under root ten is a rational number or irrational number? Comment your answer very fast. देखो अंग्रेजी आवे लगा ना हमका, का तू लोग हल्के में लेता का इसे। सबसे पहला जवाब इसमें अगर कोई दिया है तो मुझे नहीं लगता कौन है वो, क्योंकि सब लोग सब में वैसे दे रहे हो।
बहुत अच्छा मोहम्मद हसन, विशाल पासवान, आलोक सिंह, अनिल कुमार किस्सू, किस्कू, पूरे मोहल्ला का नाम रख ले हैं जोड़ के इकट्ठा बड़ा सा। नया तिवारी, शंकर, विनय, बिंदिया, सागर, विनय, बहुत अच्छा। ये इरेशनल नंबर है क्योंकि ये देखो भाई सिंपल सा फंडा ये है, ये दूठी नाम सुने आगना है, पूर्ण वर्ग और एक थी पूर्ण घन। इसको इंग्लिश में परफेक्ट क्यूब नंबर बोलते हैं, अंग्रेजी वाले जान लिया। इसको परफेक्ट स्क्वायर, परफेक्ट स्क्वायर यानी पूर्ण वर्ग और परफेक्ट क्यूब यानी पूर्ण घन। ये संख्याएं अगर हैं तो वो संख्या परिमेय होती है, ठीक है, चाहे वो रूट के अंदर हो या घन घनमूल के चिन्ह के अंदर हो। और अगर ऐसा नहीं है तो वो संख्या अपरिमेय होती है। अच्छा, तो यही में लगे हाथ ही बतावा चच्चा लोग कि अंडर रूट थर्टीन का है हो। अगर ये परिमेय है तो तुम वाई लिखोगे, वाई मत लिखो यार, वहीं लिखे रहा सब, वही वहीं उल्टा पुल्टा कह देवा। ई एंड एफ। चलो बताओ, एक और बताओ, आगे बढ़ा रहा हूं। देखिए अगर आपको आ भी रहा है ना कुछ तो थोड़ा संतोष करना चाहिए, क्योंकि सोशल मीडिया पर रील ऐसे ऐसे नीचे ऊपर करके जब तुम कच्चा पक्का बादाम देखते हो ना, उसको भी तुम्हें पता आएगा उसके अंदर क्या है, फिर भी देखते हो, उम्मीद में देखते हो कहीं कुछ और दिख जाए, है ना। तो हियां देखो ना, उसी उम्मीद से देख लो कि हो सकता है कुछ अच्छा मिल जाए। तो वहां टाइम नहीं बचाते हो, मुझे पता है। ऐसे होता भैया, जब कोनो काम करे के पड़े या कोनो अच्छी जगह तो बहुत टाइम याद आवत। जब हम लोग कक्षा आठ में पढ़त रहे ना, तो हम लोग के घरे वाले हमका भैंस चरवा भेजवा देते रहे। तो जब हम भैंस लेके जाई वहाँ बैठी तो याद आवे हमारे घरे वाले कितना नालायक, हमसे भैंस चरवाओ था, घरे होई तो पढ़ी हम। हम्म और जब घरे रहते रहे तो फिर पढ़ाई का चीज़ है, क्या मतलब है पढ़ने लिखने से, पढ़ाई नहीं होती थी। तो जब किसी काम में लगा दिया जाता है, कहीं और बिजी हो जाओ किसी अच्छे काम में, तो बहुत कुछ याद आता है। ये बात सही है, ऐसा होता है। ये अपरिमेय संख्या, इसका जवाब है ई।
चचा लोग पढ़ाई ध्यान दिया हो। सबसे पहला इसमें जो जवाब दिया मैं उनका नाम जरूर बोलूंगा पूरे सम्मान के साथ। उनका नाम है हाँ भैया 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 रुक जा एक मिनट, गड़बड़ा जाता है यार। उनका नाम है पूजा कुमारी। विनय कुमार, अनुज, कमेंट बहुत तेजी के साथ भाग रहा है, नहीं समझ में आ रहा है। ठीक है, वंदना, प्रिंसी यादव, ठीक है। तो इसमें जो सही जवाब है वो इरेशनल नंबर है, क्योंकि जो थर्टीन है वो ना तो पूर्ण वर्ग संख्या है ना ही पूर्ण घन संख्या है। ठीक है, ये ना ही पूर्ण वर्ग है ना ही पूर्ण घन है, इसलिए ये क्या है यार, इसमें कुछ अजीब टाइप का लगा है, आयल टाइप का, पता नहीं कौन छुआ था इसको, यहाँ भी लगा है। वेरी गुड, बहुत अच्छे बच्चे, बहुत अच्छे। तुम लोग कितने निक्के हो, मुझे नहीं पता था कितने निक्के हो। तो लेवल तीन होएगा, लेवल चार में आगे बढ़िए, इनको रपट के साइड में कर दीजिए। देखो इधर अब लेवल फोर, ये सब हमारे पढ़ाकू बच्चे हैं, ऐसी बात थोड़ा है। ये बताइए कि अंडर रूट हंड्रेड प्लस का फाइव और बट्टे में तीन, भैया ये परमीय है क्या अपरमीय है? बताओ, हम सिखाएंगे, बताएंगे अभी पूरा मतलब विस्तार से क्या है ये। आप सब ही लिखा, पी लिखा अगर ये है परमीय, अगर अपरमीय है तो आई, ये कोड है, कमेंट करिए। पी अगर परमीय है तो, अगर अपरमीय है तो आई, बताइए, मैं बता दूंगा अभी, समझा दूंगा तुरंत जस्ट। सबसे पहला जवाब इसमें कोई दिया है तो उनका नाम है विनय, उसके पहले अनुज हैं, फिर सचिन, भूपेश। अच्छा एक चीज पता है तू लोग का, जब सौ लोग मना इन लोग का पीछे कह पावता है तो, तो का पता है कि कोनो प्रकार के आजकल गवर्नमेंट जॉब उमें एक सीट पे ना दस दस हजार लोग का पीछे करे पड़ा था, तो हुआ का के लेबा। हम्म? तो हिया कम से कम जीतो, छोटी छोटी जीत जिंदगी में आत्मविश्वास बढ़ाती है। परिमेय संख्या है क्योंकि सौ का वर्गमूल दस होगा, दस धन पांच बटा तीन, ये पंद्रह बटा तीन आएगा। चाहे तो इसको डायरेक्ट परिमेय बोल दो या पांच के रूप में बदल लो तो पांच बटा एक। परिमेय संख्या है, इतनी ओझाई करने के बाद क्लियर हुआ।
ठीक है, बढ़िया। तो बी नंबर लिखा भैया सब भाई, आ, तीन धन अंडर रूट सात और माइनस तीन धन अंडर रूट सात। ये बतावा का है, परमीय है का परमीय? हम्म, अगर ये रेशनल नंबर है तो आर लिखिए, रेशनल। इरेशनल है तो आई लिखिए। इसमें भी क्या है, रेशनल या इरेशनल बताइए जनाब। हम्म, देखो भैया बहुत आसान है, वेरी गुड। ये three plus under root seven minus तीन कोष्ठक खुलेगा तो अंदर के चिन्ह में बदल जाएंगे, सात से सात निपट जाएगा, तीन से तीनों निपट जाएगा, जीरो आएगा यानी शून्य आएगा, और शून्य is a rational number. छापा भैया, छापा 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 छापा। जोनी वर्मा, दयानंद, प्रिंसी यादव, बिंदिया सैनी, नित्या वर्मा, अनवी शर्मा, राहुल। आगे बढ़ सकते हैं हम लोग फिर। अब रेशनल इरेशनल टॉपिक रहेगा यही, क्योंकि इसमें अभी बहुत कुछ है। आइए इसमें पढ़ेंगे, सबसे पहले कुछ नया पढ़ा देते हैं, फिर प्रैक्टिस करेंगे। दो परिमेय संख्याओं के बीच परिमेय संख्या निकालना। अच्छा, मैं अगर आपसे पूछूं कि ये बताओ भैया, क्वेश्चन नंबर पहला, संख्या पांच व नौ के बीच कितनी संख्याएं हैं बताओ। सिर्फ कितनी संख्याएं हैं यही बताना एग्जाम्पल के तौर पर, बस। सभी बता लोगे ना, आराम से बता लोगे पक्का? चल भाई आओ, चलो ठीक है, बढ़िया है, रुक गया था वीडियो। सभी को पता है कि पांच व नौ के बीच में अगर हम संख्याओं की बात करें तो भाई साहब छह, सात व आठ, तीन संख्याएं हैं। लेकिन अभी ये चीज मैं आपकी झूठा सिद्ध करके दिखाऊंगा। कैसे? परिमेय संख्या के मामले में।
प्रिंसी यादव, सचिन, पंकज, देखिए समझिए, ये बढ़िया है। ये चीज मैं आपको काहे को लिख के दिखा रहा हूं, इसके पीछे कुछ लॉजिक है। जैसे अगर मैं क्वेश्चन बोलूं दूसरा, संख्या तीन व पांच के बीच बीच, अब संख्या की बात नहीं कर रहा हूं मैं, कितनी परिमेय संख्याएं हैं, कितनी कितनी परिमेय संख्याएं हैं बताओ भैया। चलो कितनी परिमेय संख्याएं हैं, एक मिनट के लिए साइलेंट होके बताओ। ए भाई चलना यार। ए इसके बीच में एक परिमेय संख्या है, दो है, सी जीरो है, डी अनंत है, इनफाइनाइट। सामने से मैं हट गया हूं, देखिए प्यार से और बताइए। रॉकी जीएनपी, नीलू पांडे, शीला, सभी साथी क्लास को खूब दबा के शेयर करो बाबू। देखो ये लाइव खत्म होने के बाद नहीं देख पाओगे, याद रखना जब भी लाइव चलता है आप लाइव में आओ और देखते रहो। देखिए जिन लोगों को लग रहा है ऊपर वाले की तरह उनका गलत है। हिया था कितनी संख्याएं हैं, नाट परिमेय संख्याएं। हिया है कि बीच में कितनी परिमेय संख्याएं हैं, इसके बीच में कितनी रेशनल नंबर है, तो किन्हीं भी दो परिमेय संख्या के बीच में अनंत परिमेय संख्या होती है। ये डी वाला सही होगा, अधिकांश लोग गलत कर रहे हैं। अबे यार चलो कौन सा डी वाला सही होगा, डी वाला, डी वाला। अबे चल यार, ये वाला सही होगा अनंत। देखो कैसे अब सिद्ध करके दिखाता हूं तुम्हें। चलो आगे आगे चले। सभी बच्चे डेली क्लास की अपडेट के लिए टेलीग्राम पे जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, भूलिएगा नहीं। टेलीग्राम और इंस्टाग्राम पे PVR study सर्च करके ज्वाइन कर लेना सभी।
आइए क्वेश्चन है, अब करके दिखाऊंगा। लिखो भाई, ये दूसरा नंबर मान लो इसे। संख्या दो व तीन के बीच चार परिमेय संख्या बताइए, चार परिमेय संख्या बताइए। चलो क्वेश्चन मार्क कर दिया। अब आप कहोगे कि भैया हो दो और तीन के बीच में चार संख्या कहां से आएगी? अरे एक होता है, एक के बाद दो होता है, तीन होता है, फिर चार होता है, पांच होता है, एक बीच में चार संख्या कैसे आएगी? इसके बीच में चार नहीं चार हजार संख्या आ सकती है, परिमेय संख्या। देखो कैसे, वही तो मैं दिखाने वाला हूं। देखो आ रही है अभी मौसी के घर से, देखो कैसे आएगी। इसका दो तरीका होता है, हम पहले तरीके के बात करेंगे। फर्स्ट मेथड, प्रथम तरीका। देखिए इसमें एक सूत्र लगाते हैं पहले तरीके में, A plus B upon two. ये तरीका हर जगह प्रयोग नहीं करते हैं, ठीक है। देखो सूत्र क्या है समझिए। जैसे आप सभी को पता है, यहां पर लिखेंगे पहली परिमेय संख्या, पहली फर्स्ट रेशनल नंबर क्या होगा बाबू भैया? फार्मूला लगाओगे, ए का मान क्या है? पहली संख्या यानी दो, बी का मान क्या है? तीन, तो दो धन तीन और बटा क्या दो, यानी पहली जो परिमेय संख्या आई वो क्या आई? पांच बटा दो। अब बताओ पांच बटा दो का मान तो ढाई होता है भैया, बताओ तुम ही सब बतावा हो, पांच बटा दो के मान ढाई होते ना, क्या और कुछ नहीं ना? या 2.5। तो मुझे ये बताओ कि दो और तीन के बीच में क्या ढाई हो सकता है? यस या नो? हो सकता है। कहोगे हाँ ये बात तो है, लेकिन फिर चाठू कैसे आएगा? आएगा। पहली हो गई। बार बार बता रहा हूं, ये सूत्र हर जगह नहीं लगेगा, प्रत्येक सवाल में जिसमें थोड़ी सी संख्याएं निकालनी है वहां लगेगा। अब लिखिए दूसरी परिमेय संख्या बराबर A plus B upon two. थोड़ा एक पतला कर भैया, अब यहाँ पर एक चीज आपको समझना है, हमें चूंकि चार परिमेय संख्या निकालना है तो हम एक काम करेंगे, हम यहाँ एक ठीक जगह बनाएंगे इनके लिए, हाँ, सपनों का शहर, यहाँ दो, यहाँ तीन। हमें चार संख्या निकालना था, चूंकि हमें पता है, आपको भी पता है, और पहल की संख्या के बीच में आ चुकी है का ढाई आ चुकी है, हम लिख भी देंगे, कोनो दिक्कत नहीं है, समझिए। इसी के बीच में हम चारों लिखेंगे। अब क्या करेंगे पता है आपको, इसको आप पहली संख्या मान सकते हो, इसको दूसरी मान सकते हो, ठीक है। या फिर समझना, अभी तक जो परिमेय संख्या आई है ढाई, वो दो और तीन के बीच में आई है। अब अगली जो संख्या आएगी वो ढाई और दो के बीच में या ढाई और तीन के बीच में आएगी, समझा? तो मैं किसको किसको ले लूं, ढाई और दो को ले लूं। चलो हम दो और ढाई को ले लेते हैं, तो दो प्लस ढाई बटा का दो, ओके। वैसे इस पे अगर हम सीधा सीधा पांच बटा दो लिखते हैं तो ज्यादा अच्छा लगता है भिन्न के रूप में, लेकिन दशमलव में लिख दिया तब भी कोई बुराई नहीं है। चलो इनको जोड़ोगे मेरे भाई, सभी को पता है कि दो में क्या जोड़ना है, ढाई जोड़ना है। कहते हैं गधा के साथ है गधा हुए पड़त, तो दो में ढाई जोड़ना है, इन दोनों को जोड़ना है। इनको ऐसे लिखेंगे, दो को हम ऐसे कर लेंगे, ऐसे जैसे पड़ोसी की गड़बड़ ना हो। अब इनके नीचे इनको ला के यहाँ सेट कर देंगे इसे, ये लो तुम नंगे तो हम तुमसे बड़े नंगे। अब इनको जोड़ लो, पाँच में जीरो तो पाँच दशमलव और दो दो चार, यानी साढ़े चार, फोर पॉइंट फाइव। कितना आया? फोर पॉइंट फाइव। चलो four point five upon two. अब बताओ चार दशमलव पाँच का आधा करो तो कितना आएगा? साढ़े चार का आधा कितना आएगा? हाँ कितना आएगा भैया? साढ़े चार का आधा नहीं कर पा रहे हो? देखो बता देता हूं तुम्हें करके, सुनो आसान तरीका है। एक अंक पर दशमलव है, ऊपर से हटा दो तो पैंतालीस बटा बीस बन जाएगा, पैंतालीस बटा बीस। इनको हल करके भी निकाल सकते हो। और दूसरा का एक तरीका है वो देख लो। देखो साढ़े चार का आधा, भाई चार का आधा दो होता है, मान लो इसको रुपया, साढ़े चार रुपया है, चार रुपया पचास पैसा, तो चार का आधा दो और पचास पैसा का आधा पच्चीस पैसा, यानी टू पॉइंट टू फाइव।
समझा? 2.25 दशमलव में अगर बात करें तो, तो इसके बीच में क्या आएगा? 2.25। तो इसको हम थोड़ा खिसकाएंगे, इसको हम थोड़ा इधर खिसकाएंगे, जगह करेंगे। 2.5 यहाँ लिख दिए, एक के बीच में आएगा 2.25। अब बताओ इसमें किसी को कोई गड़बड़ी लग रही है? नहीं ना भाई साहब। 2 और 3 के बीच में अगर इनको रुपया मान के चलें तो 2 और 3 रुपए के बीच में 2 रुपया 25 पैसा और 2 रुपया 50 पैसा होगा कि नहीं होगा ना? अनंत परिमेय संख्याएं बनेंगी, इनफाइनाइट, इनकी कोई लिमिट नहीं है। तुम ये मत सोचो कि 2.1, 2.2, 2.4 ऐसे 9 तक होगा, बस 9 10 नहीं, 10 हजार संख्या से भी ज्यादा होगी। कितने लोग को नहीं समझ में आया एक बार हाँ बोल दीजिए फटाफट। प्रियंका भरद्वाज आ रहा समझ में? संगीता यादव, मेनका गौतम, विक्रम सिंह, गोलू, अंजलि, अमन, शिक्षा उपाध्याय, साक्षी यादव। ठीक है, तो ये हो गया दो परिमेय संख्याएं। अब तीसरी परिमेय संख्या की बात करेंगे तो इनको घटा देंगे, छोटा कर देंगे और जिससे दिखे स्क्रीन पर, दिखेगा तो कोई दिक्कत नहीं है। चलो लिख भैया, तीसरी परिमेय संख्या equal A plus B upon two, तो इक्वल होगा ए का मान कितना, ए का मान कितना हो, अब क्या लेंगे, हमें एक और परिमेय संख्या निकालनी है। अब हम ढाई और तीन को ले लेते हैं, ढाई को ए मान लेते हैं और तीन को बी मान लेते हैं। अगर तुम्हारा इच्छा करे तो 2.25 को ए मान लो, इसको बी मान लो, हाँ? लेकिन अब दो और तीन को नहीं मानना, नहीं, झगड़ा तुम्हारे दो प्राणी के बीच में है तो पड़ोसी कुछ नहीं करेगा, तो इनको ढाई और तीन को ले लो, तीन को बी, ये हो गया दो, तीन दो पाँच, five point five upon two. हाँ, इसका आधा कितने लोग कर लेंगे, ईमानदारी से बताना मुझे, कितने लोग इसका आधा कर लेंगे? नीतीश कर लोगे? साक्षी नंबर पे संपर्क करिए। नहीं विक्रम, बिल्कुल लड़की तो बर्बाद कर देगी तुम्हें। देखो तुम्हें कितनी बार बताऊं यार लड़कों को, देखो लड़की लड़का के प्यार मोहब्बत में लड़का बर्बाद होता है, लड़की निकल जाती चालाकी से, सच बता रहा हूं।
अगर दो लड़के ना एक ही लड़के के पीछे पड़े हैं और एक कामयाब हो गया अच्छा सा ढंग का, उसके साथ निकल लेगी, दूसरा बर्बाद हो जाएगा। दूसरा एग्जाम्पल समझ लो, देखो पढ़ाई के साथ जरूरी है। दूसरा ऐसा समझ लो, मान लो तुम्हारा कोई बाबू है बहुत अच्छा वाला और तुम्हारा बहुत बढ़िया चल रहा है, तो टाइम तो दोनों का बर्बाद हो रहा है ना, तो तुम्हें नौकरी मिलेगी, कुछ कर पाओगे जिंदगी में ना वो कर पाएगी, क्योंकि जो कर रहे हो उसमें बहुत समय लगता है। अनुभव के साथ बोल रहा हूँ, ऐसी बात नहीं है, हल्के मत लेना। चलो तो होगा क्या लास्ट में, तुम तो बेरोजगार, बेरोजगार लड़का और विधवा महिला का दर्द कोई समझता नहीं है, है ना। तो तुम तो बेरोजगार, तुम्हारा कुछ होगा नहीं, और उसके घर वाले शादी खोजेंगे अच्छा गवर्नमेंट जॉब वाला, भले उसकी डबल उम्र का हो लेकिन सरकारी नौकरी हो, चपरासी हो चलेगा लेकिन सरकारी नौकरी हो, और मिल जाएगा। फिर घर वाले तय करवा देंगे, वो चुप्पे से फोन करके बोलेगी बाबू पापा नहीं मान रहे हैं, और क्या करें, चाहते तो तुम्हें दिल से ज़्यादा है, भूल नहीं पाएंगे, लेकिन पापा नहीं मान रहे। अंदर अंदर सोच रही कि उसकी सैलरी लाखों है, ये बेरोजगार क्या करेगा। तो ये है हकीकत। तो फिर आप मत सोचना। अब कुछ लोग हमको बोल रहे हैं ऐसे हुआ आपके साथ, नहीं मेरे साथ ऐसा होता तो तुम जैसे दस लाख लोगों को हम कैसे जोड़ सकते थे एक प्लेटफॉर्म पे। हाँ सीखा था लेकिन थोड़ा बहुत टच हुआ था, ज़्यादा नहीं। चलें आगे, ठीक है, हो गया। अब देखो 5.5 का आधा करेंगे और आप यहां में लाके लिख देंगे। 5.5 का आधा कैसे करेंगे भाई, बहुत आसान तरीका है 5.5 का आधा करना। एक तरीका तो दूसरा वाला बता देता हूं आपकी, एक अंक पर दशमलव है हटा दोगे तो ये 20 हो जाएगा, 5 से डिवाइड करोगे ग्यारह बटा चार आएगा, ग्यारह बटा चार। लेकिन फिर दशमलव में बदलोगे तो फिर एक लफड़ा रहेगा। चाहे तो इसको लिख दो फ्रैक्शन के रूप में, ये भी सही है, या इसे देखो 5.5 का आधा। तुम ये जान लो कि इसको हम ऐसा लिख सकता हूं, इसमें किसी को कोई तकलीफ नहीं। भैया ये पांच रुपया है, ये पचास पैसा है, पांच रुपया का आधा ढाई रुपया होगा, ढाई रुपया का मतलब तुम समझ रहे हो टू पॉइंट फाइव जीरो, ठीक है, और पचास पैसा का आधा होगा पच्चीस पैसा, समझा कि नहीं? एक दोनों जोड़बा तो होए दो रुपया पचहत्तर पैसा, जोड़ लो, दो रुपया पचहत्तर पैसा होए ना, एक अगर भाग करबा तब वो इतने होए। हिया लाई के लिख दा का टू पॉइंट सेवन फाइव। अभी बताओ सब ही ईमानदारी के साथ कि दो रुपया और तीन रुपया के बीच में दो रुपया पचहत्तर पैसा आए कि ना आए? आए ना, पक्का ना? तो ये तीन परिमेय संख्या होगी ना, ऐसे तीस नहीं तीन हजार निकाल लो, निकल जाएगा। अमन चौरसिया कुछ समझ में आ रहा है? हम्म, गोलू कुमार, अमन बाबू ये जो तुम लिख रहे हो ना, होगा क्या पता है बेटा, लायक नहीं बचोगे इस चक्कर में। आजकल इतने कानून है इस देश में। अंजलि राव समझ में आ रहा है? इन्होंने लिखा Anjali Rao my love mom dad, banner लगा के घूम रहे हैं लोग। ठीक है, आगे समझ में। तो अब एक बात बताओ कि दो परिमेय संख्या के बीच में कितनी परिमेय संख्या, कितनी? ये एक एक फुटकर फुटकर निकालने वाला तरीका है। अभी थोक रेट वाला बताऊंगा, थोक रेट में इकट्ठा निकलता है। ये फुटकर दुकान है, इसमें एक एक निकालना पड़ता मेहनत कर करके। ऐसे आप मुझे चौथी परिमेय संख्या बताओ, चौथी परिमेय संख्या भैया हो। अब ना तुम इसको ए मान लो, इसको बी मान लो, कुछ नया हो जाए। चलो देखो बहुत आसान है, ये ढाई ढाई होते तो पांच हो जाते, लेकिन ये पच्चीस पैसा ज्यादा था तो ये पांच रुपए पच्चीस पैसा होगा। कितना होगा? पांच रुपया पच्चीस पैसा होगा। कर लोगे? इनका आधा करना, मुझे बताना, और बाकी हम बढ़ते हैं कुछ नया। आइए देखिए, ये फार्मूला, ये तरीका आप तब लगाएंगे जब दो परिमेय संख्याओं के बीच में आपको दो, तीन या एक आध परिमेय संख्या कहीं निकालना हो। ये कक्षा आठ या सात के एनसीईआरटी सिलेबस में है ये क्वेश्चन इस तरीके के, नौ में भी शायद है ना। जब दो परिमेय संख्याओं के बीच में दस परिमेय संख्याएं निकालना हो या पंद्रह निकालना हो या आठ सात चार, तो फिर ये तरीका नहीं लगाते हैं क्योंकि इसमें बहुत समय लग जाता है। बड़ा वाला मशीन लगाते हैं, एक्स्ट्रा निकलने वाला। देखो कैसे, समझो। अगले क्वेश्चन की तरफ जरा कदम बढ़ाइए जनाब। अभी सीधा सीधा नंबर लिखूं या फिर फ्रैक्शन वाला बताऊं? पहले एक सीधा सीधा कर देते हैं ना। चलो सीधा सीधा लिखो, लिखो, देखो आता है कि नहीं। चार व पांच के बीच सात परिमेय संख्या।
<coughs> थोक रेट वाला निकालेंगे, फुटकर वाला नहीं। जिनको भी ganit सीखना है क्लास को छोड़ के नहीं जाएंगे, पूरा एंड तक देखेंगे। ये आपसे विनम्र निवेदन है। अगर math आपकी दिक्कत है, math आपकी समस्या है, तो हम दूर करने की पूरी गारंटी लेते हैं, बिल्कुल फ्री। नौ बजे से नौ बजकर चालीस मिनट तक आपको लाइव देखना है। छोड़ दो दुनिया चालीस मिनट के लिए, सीख लो, बना लो अपने आप को कुछ। जिसने खुद को खुद के लिए खर्च किया है, दुनिया ने उसको गूगल पे सर्च किया है। तो खुद को खुद के लिए सर्च करो, छोड़ दो, छोड़ दो, छोड़ दो। मतलब क्या छोड़ दो? तुम खुद समझो क्या पकड़ रखे हो। देखो संख्या चार और पांच के बीच में सात परिमेय संख्या कैसे निकालेंगे। सबसे पहले आप पहली संख्या लिखोगे चार, दूसर की संख्या क्या है पांच। हम इनके नीचे वन वन लिख सकते हैं, इनको फ्रैक्शन के रूप में लिख सकते हैं, ठीक। क्योंकि चार व पांच के बीच में अगर आप देखो तो आपको दिख तो नहीं रहा है कि हाँ एक संख्या है। हमें सात परिमेय संख्या निकालनी है। हम एक काम करेंगे, पहले तो हर बराबर करते हैं, जो कि हर बराबर ऑलरेडी है, वन वन है। दूसरा तरीका क्या करेंगे पता है तुम्हें? हाँ क्या है बताइए, कितने लोग कर लेंगे? हम्म, कितने लोग कर लेंगे? रुकना थोड़ा, चलो ठीक है। तो सात परिमेय संख्या निकालने के लिए अगर इसमें हम आठ से गुणा कर दें, आठ चौक बत्तीस और आठ पंचे चालीस, तो क्या क्या आएगा नहीं पता। देखो आओ, सबसे पहला तरीका जो है आसान वाला मैं वो बताता हूं, इसमें थोड़ा सा रिस्क भी होता है। एक चीज और समझ लीजिए, बहुत बड़ी बात है, किसी भी दो परिमेय संख्या के बीच में अनंत परिमेय संख्या होती है। तो अक्सर बच्चों में प्रॉब्लम क्या है, जो कक्षा छह से लेके आठ नौ क्लास में है, उनके किताब का उत्तर माला नहीं मिलता है। काहे को नहीं मिलता है? दोनों तरीका बता रहा हूं। देखो पहला तो जो सबसे आसान तरीका यह है कि यहां पर जितनी परिमेय संख्या निकालनी हो आप उससे एक बढ़ा के गुणा करेंगे, यानी अगर सात परिमेय संख्या निकालनी है तो आठ से गुणा करेंगे, ठीक है। जरा देखो अगर आठ से ऊपर गुणा करेंगे तो आठ चौक बत्तीस और ये आठ पंचे चालीस, इसके बीच में सात संख्या हो रही कि नहीं? देखो तैंतीस, चौंतीस, पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस, अड़तीस, उनतालीस, हो रही एकदम फिट बैठ रही, हो रही सात संख्या। लेकिन एक और तरीका है, कभी कभी किसी किसी क्वेश्चन में हमें ऐसा नहीं करना पड़ता है। अगर सात संख्या निकालनी है तो चार से गुणा करने पर भी काम बन जाता है। जैसे इसमें चार पंचे बीस और सॉरी चार चौक सोलह, चार पंचे बीस, क्या इसके बीच में सात परिमेय संख्या है? नहीं है, नहीं है। तो ये क्वेश्चन आपका जो आंसर है, अगर ऐसा क्वेश्चन आता है तो उत्तर से मिल सकता है। लेकिन जिस क्वेश्चन में चार से ही गुणा करने पे काम बन जाता है, अगर आप आठ से करे रहोगे तो वो उत्तर माला मैच नहीं करेगा, लेकिन कोई उत्तर आपका गलत नहीं कर सकता। परिमेय संख्या के बीच परिमेय संख्या निकालना ही मैथ में एकमात्र ऐसा मतलब क्वेश्चन होता है या ऐसा टॉपिक होता है जिनमें उत्तरमाला मैच करना जरूरी नहीं होता है। लेकिन तरीका सही करे रहो आप, तरीका सही किए रहो। आइए, ये पहला तरीका था, पहला स्टेप। सेकेंड स्टेप में हम क्या करेंगे कि इनमें ऊपर और नीचे अंश और हर में आठ से गुणा करेंगे। जो करेंगे नीचे ऊपर दोनों में आठ से गुणा, तो ये हो जाएगा चार अठे बत्तीस बटा आठ और ये हो जाएगा वह चालीस बटा आठ। अब हमें जो परिमेय संख्या निकालनी है सात ठू, वो बत्तीस बटा आठ व चालीस बटा आठ के बीच में निकालनी है। ठीक है, इनको मैं छोटा करूंगा, जल्दी नोट कर लो, नोट कर लो, छोटा करूंगा। जिनको भी ganit सीखना है बाबू भैया, क्लास को एंड तक देखना है, कोई छोड़ के नहीं जाएगा। नहीं सीखना है कोई बात नहीं, जाओ साठ वीडियो देखो, एंजॉय करो। आजकल तो ऐसा ही कुल सोशल मीडिया पे नंगा नाच मचा रखा है लोगों ने। देखो आगे, ये हो गया। अब हमें बत्तीस बटा आठ व चालीस बटा आठ के बीच में सात परिमेय संख्या निकालनी है। ठीक है, अब हम क्या लिखेंगे, नीचे लिखेंगे, यहां ब्रैकेट में लिख लो, संख्या आठ से गुणा करने पर, अतः बत्तीस बटा आठ व के बीच सात परिमेय संख्या। दिखात बा भैया नीचे ना, हम्म, कोनो दिक्कत ना है ना? देखा फिर बत्तीस बटा आठ और चालीस बटा आठ दूसरे छोर पे, अब बताओ इसके बीच में क्या है, तैंतीस बटा आठ, इसके बाद क्या है चौंतीस बटा आठ, पैंतीस बटा आठ, छत्तीस बटा आठ, सैंतीस आठ, अड़तीस आठ, और छोटका लिख भैया नहीं आएगा, ए आएगा का नहीं, इसको और दूरी कर, चल निकल ले उधर चल, आ गया ना। एक चीज आपके दिमाग में आ रहा होगा क्या, कि क्या ये तैंतीस बटा आठ जो है चार व पांच के बीच में आएगा भी, कैसे हवा में लिख दिए है ना, आ रहा है कि नहीं? पहले इसको लिख लो फिर मैं बताता हूं उसका आंसर। देखो बाबू, जिनको भी ganit सीखना है नंबर पे संपर्क करिए। और रोहित जी आप मैसेज करके मुझे ये बताना कि आप रेगुलर लाइव में नहीं आ रहे हो, और ये मत कहना कि हम आए थे, कल भी आए थे, रोज आते हैं, ये नहीं। कमेंट कौन मैनेज करेगा, आप नहीं आओगे तो बताओ। यहाँ लोग लड़ाई कर लेते हैं, सेटिंग कर लेते हैं, कोई बवाल होगा तो कौन देखेगा। अब मैं बताता हूँ आपको, चलो देखो यहाँ पे और तैंतीस बटा आठ अगर आप भाग करिए कैलकुलेटर से या मोबाइल में करके देखो, तैंतीस बटा आठ भाग करके देखिए, मैं इसको छोटा करता हूं, यहीं दिखाऊंगा। चलो आओ, सवाल ये है कि चार व पांच के बीच में क्या ये तैंतीस बटा आठ या बत्तीस बटा आठ है या नहीं है, है ना? ये आप सोच रहे होंगे ना। आप बत्तीस बटा आठ को कैलकुलेटर से कर लो, थोड़ा जल्दी हो जाएगा। कितना आएगा, आठ चौक बत्तीस। तो पहला तो सॉरी इसका तो कोनो मतलब ही नहीं है, क्योंकि हम इसी के बीच में तो निकाल रहे हैं, ये तो वही चीज है, तो चार आ जाएगा, कोनो मतलब नहीं है। तैंतीस बटा आठ को अगर आप करोगे कैलकुलेटर से, या आप खुद से भी भाग कर लो बाबू, कर लो भैया, तो यह आएगा four point one two five. अब बताओ चार रुपया बारह पैसा या दस पैसा के लगभग जो भी है समथिंग, वो चार और पांच के बीच में आएगा कि नहीं, आएगा कि नहीं? यानी इसका मान है फोर पॉइंट वन टू फाइव, यानी लगभग चार दशमलव एक भी आप बोल सकते हो, चार रुपया, चार रुपया साढ़े बारह पैसा के लगभग है, लगभग, ठीक है, समथिंग, मोटा मोटा चार रुपया तेरह पैसा बोल सकते हो, इसके बीच में है। अच्छा अगला, इसको भाग करके देखो कैलकुलेटर से, थर्टी फोर को अगर आप भाग करोगे आठ से तो फोर पॉइंट टू फाइव आएगा।
चार रुपया पच्चीस पैसा आएगा। इसको हम इसके बीच में लिख सकी थी ना है, लिख सकते हैं ना? हाँ लिख सकते हैं ना। ऐसे आप सबको भाग करके देखो, ये सारे मान चार और पांच के बीच में ही आ रहे हैं, एक को चार पांच के बहरे नहीं है, सब इसी के बीच में है। समझ में आया? हम्म अंजलि समझ में आ रहा है? साक्षी बात ना करिए बिल्कुल भी। अनमोल ब्लाग पढ़ाई पे ध्यान दो बाबू। सपोर्ट टीम से निवेदन है किसी को ब्लॉक नहीं करेंगे, कोई कुछ भी करेगा हमें बताएंगे, ठीक है? किसी को ब्लॉक नहीं करेंगे। ए एक मतलब ही नहीं कि तू जो मर्जी वही करबा, हम एकदम ब्लॉक कर देंगे परमानेंट। तो अनुशासनहीनता बिल्कुल भी नहीं क्लास में, कोई किसी लड़की का नाम लेके कमेंट नहीं करेगा स्पेशली, बाकी तुम कुछ भी करो। चलो आगे बढ़े। दिख रहा है ये कि नहीं पहले बताओ, छोटा तो नहीं हो गया ज्यादा? आइए ठीक है, तो अब हम बात करते हैं आगे कुछ और भी। हमारा ये कहना था कि किसी भी दो परिमेय संख्या के बीच में अनंत परिमेय संख्या होती है, जैसा कि मैंने अभी आपको दिखाया एक एग्जाम्पल कि संख्या चार व पांच के बीच में सात परिमेय संख्या कैसे निकाला। हम्म बताइए इनमें कौन रेशनल नंबर नहीं है, जवाब दीजिए। गीता वर्मा, कोमल तिवारी, विजय यादव जी जरूर देंगे, जरूर देंगे होमवर्क। प्रतिमा, मोहम्मद हसन, गोलू, आज DELED वाली क्लास गड़बड़ कर दें क्या? बेसिक पढ़ा दें? हम्म?
बहुत अच्छा। इसमें सबसे पहला जवाब अनमोल ने दिया है, भूपेश चतुर्वेदी, गीता वर्मा, नित्या कोमल, बहुत अच्छा। इसमें जो परिमेय संख्या नहीं है वो जो मुझे दिख रहा है वो डी वाला है। क्या है डी वाला? ए वाला रेशनल नंबर है चचा एंड भैया, क्या कहे तुम्हें, ये रेशनल नंबर है, इसको तुम ऐसा लिख सकता हो 325 बटा एक सौ, ये है परिमेय संख्या। ये भी रेशनल नंबर है, इसको तुम लिख सकता हो 99 इतना। ए भाई सही लिखा हूं ना? हाँ पूरा सही है। और ये तो है ही है, में देखिए ऐसे दशमलव वाले परिमेय संख्या तब नहीं होती है जब उनका कोई ठिकाना ना हो। ठिकाना ना हो का मतलब ये है कि जैसे फॉर एग्जांपल अगर कहीं ऐसे नंबर है ऐसे डॉट डॉट हो, मतलब वो खत्म ना हो रहा हो, ऐसी स्थिति में वो अपरिमेय संख्या होता है। अगर खत्म हो रहा है एक निश्चित अंक तक है तो वो परिमेय संख्या होती है।